आदित्य मृद्या, स्मृति शर्मा, डार्क डार्क हिमांशु और हमारा वाले भी जो ऐप पर क्लास चल रही है उस वहां से पवन कुमार, अंकित, पलक, हिमांशु, मुस्कान, अक्षरा, छवि, मानसी, प्राची, तान्या और हर्ष दिख गया, वो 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 यूट्यूब का है और ये हमारा वाला है। <clears throat> और अभिनव और हर्षिका, यश, वंश, रवि, शिवम, हार्दिक, कनिका, पप्पू कुमार, निकिता, प्रिया, अंजलि, सिमरप्रीत, जसनूर। आज मैं हूं बिल्कुल जवान क्योंकि मैं हूं आपकी संगत में। बिल्कुल मेरे सामने बैठे हैं भारत के वो चार्टर्ड अकाउंटेंट्स जो <clears throat> न्यू जनरेशन है, जिन्होंने इस देश को चलाना है, जिन्होंने इस फाइनेंस जगत को चलाना है, उनकी कंपनी में मैं आज हूं, तो इसलिए I am very very happy. Shubha और अमन, आज हम आपका सीए फाउंडेशन का क्लासेस आरंभ कर रहे हैं। मैंने आपको पहले भी कहा था कि मैं भी आपकी क्लासेस लूंगा फाउंडेशन में अकाउंट्स की, और पंकज गोयल सर भी लेंगे। तो कुछ कुछ क्लासेस मैं लूंगा जहां जहां पर मुझे लगता होगा कि हाँ मैं भी यहां पर आता हूं, क्योंकि कुछ ना कुछ उसका यूज फाइनल में या इंटरमीडिएट में है, तो उन टॉपिक्स पर मैं भी आपके साथ इन्वॉल्व होना चाहूंगा। उसी लिए आज मैं आपके साथ इस टॉपिक के लिए इन्वॉल्व हुआ हूं। पहले मैं आप सबको बता दूं कि मेरा नाम प्रवीण शर्मा है और मैं Aldine सीए की फैकल्टी हूं, सीनियर फैकल्टी हूं, सीनियर सिटीजन हूं मैं। और <laughs> मेरे सामने जो बच्चे बैठे हैं वो बहुत यंग हैं, आपकी जितनी उम्र है उससे ज्यादा मेरा अनुभव है पढ़ाने का। और मैं सीए फाइनल को और इंटरमीडिएट को पढ़ाता हूं अकाउंटेंसी, और आज मैंने आपके साथ पहली बार फाउंडेशन का भी बीड़ा उठाया है। इस बैच के अंदर हम फाउंडेशन को भी पढ़ाएंगे और फाउंडेशन के भी बिल्कुल फाउंडेशन को मजबूत कर डालेंगे इस बार, ठीक है, तोड़ डालेंगे, फोड़ डालेंगे, ठीक। <clears throat> अच्छा, आप सबके मैसेजेस आ रहे हैं, रिया के, बालकृष्ण के, निखिल के, उन सब ने कहा हाँ, और उधर से आयुष के, प्रतीक के, प्रशांत के, map academy, Bharat Agarwal, C aspirant, Samrat, आप सबके भी, ठीक है। <clears throat> तो देखो, मैं आपको एक बात बताता हूं, एक मुद्दा है जिसका नाम है कैपिटल एंड रेवेन्यू आइटम्स। आपको <clears throat> जो भी ये मैं नोट्स दिखाने जा रहा हूं, ये नोट्स आपके पास ऑलरेडी <clears throat> एलएमएस पर अवेलेबल है।
और जो यूट्यूब पर क्लास देख रहे हैं उनके लिए भी ये जो नोट्स हैं ये ऑलरेडी इसी यूट्यूब के लिंक के डिस्क्रिप्शन में अटैच्ड हैं। इसका मतलब आपके पास नहीं है अटैच तो उन्हें बोल देना बाहर से अटैच कर देंगे। तो ये नोट्स ऑलरेडी अटैच्ड हो जाएँगे अभी या हो चुके होंगे, तो इन नोट्स को आप वहाँ से यूज कर सकते हैं। इस टॉपिक को मैं जो पढ़ाऊँगा, इस टॉपिक का नाम क्या है? इसका नाम है कैपिटल एंड रेवेन्यू आइटम्स, जिसकी वेटेज कितनी है? दो नंबर। ओ my God, सिर्फ दो ही नंबर। सर दो नंबर से क्या होगा? ऐसे ही बूंद बूंद से घड़ा भरेगा। इसका मतलब ये दो दो नंबर से। और मैं ये टॉपिक इसलिए नहीं करा रहा हूँ कि ये दो नंबर का टॉपिक है, इसलिए करा रहा हूँ क्योंकि <clears throat> ये टॉपिक आगे इंटरमीडिएट में और फाइनल में भी आपका कहीं ना कहीं यूज होता है। तो मैं चाहता हूँ कि आपके पास कुछ बेसिक फंडामेंटल स्ट्रांग हो जाए। और आज तो वैसे भी दो की बड़ी इंपॉर्टेंस है, दो हजार का नोट भी बंद हो गया है, ठीक है। <laughs> रदर बंद नहीं बोलना चाहिए कि हाँ, सरकार की क्लीन नोट पॉलिसी के तहत उन नोट्स को अब हटा दिया जाएगा सिस्टम से, उसकी वजह से ऐसा हो रहा है, ठीक है। और आप में से बहुतों को चिंता हो भी रही होगी दो हजार के नोट का क्या करना है, हम तो फकीर आदमी है, हम तो झोला लेके कहीं भी चले जाएँगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। तो हम आपके साथ <clears throat> कैपिटल एंड रेवेन्यू आइटम्स के बारे में डिस्कस करेंगे। पहली बात तो ये कैपिटल एंड रेवेन्यू आइटम्स होती क्या है, <clears throat> कैपिटल एंड रेवेन्यू आइटम्स होती क्या है। <clears throat> हम बोलते हैं जी कैपिटल आइटम है, ये रेवेन्यू आइटम है। वर्ड कैपिटल का हमारे सीए में बहुत यूज होता है। कहीं पर तो कैपिटल को हम शेयर कैपिटल या पूंजी के रूप में देखते हैं, कहीं पर हम कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस बोलते हैं, तो मतलब ये कि वो जो बिल्डिंग बन रही है। कई बार हम बोलते हैं एक्सपेंडिचर में कि ये कैपिटल एक्सपेंडिचर है कि रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। तो वर्ड कैपिटल का <clears throat> क्या मतलब है? कैपिटल का मतलब है लॉन्ग टर्म, बस इतना ही मतलब है। इसलिए वर्ड हम जब बोलते हैं ना खाली कैपिटल, तो आप सब सारे सुनते हैं, आप कहते हैं कैपिटल मतलब पूंजी, तो ये बड़ा जेनरिक एक हमारा कॉमन सेंस में डेवलप हो गई एक टर्म है। असल में कैपिटल का मतलब होता है लॉन्ग टर्म, जो कैपिटल है वो लॉन्ग टर्म है। तो जब मैं बोलता हूँ कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस, तो कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस का क्या मतलब हो गया कि वर वो काम जो हमें लॉन्ग टर्म में पूरा करना है, जैसे कि building under construction long term में जाकर के पूरी तरह तैयार होगी, तो उसको हम क्या बोल देते हैं? कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस। और जो आप बोलते हो ना हर जगह पर कैपिटल ये नहीं ऐसा पूंजी, इसका एक्चुअल नाम भी मुझसे पूछो, बोलो शर्मा जी हमें बताओ ना फिर पूंजी का एक्चुअल नाम क्या है, पूंजी को एक्चुअल में क्या बोलते हैं? अगर कैपिटल नहीं बोलते हैं तो क्या बोलते हैं? पूंजी का एक्चुअल नाम होता है equity. I am not saying equity share capital, I am just saying equity.
इसका मतलब equity is the real amount जो ओनर्स इन्वेस्ट करते हैं। आम भाषा में कैपिटल बोल देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ जो मैं आपको चैप्टर आज डिस्कस कर रहा हूँ इसका नाम है कैपिटल एंड रेवेन्यू आइटम। यहाँ पर मैं सारी चीजें डिस्कस नहीं करने वाला, सिर्फ दो चीजें डिस्कस करूँगा आपके साथ। क्या-क्या, इधर देखें। एक तो मैं डिस्कस करूँगा एक्सपेंडिचर में कैपिटल एक्सपेंडिचर और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। खाली इतने से मुझे नाम बताओ कि आप इससे क्या समझे। कैपिटल एक्सपेंडिचर से अब आप एक जनरल बात कुछ ना कुछ तो दिमाग में चली गई होगी <clears throat> कि भाई हम बोलते हैं कैपिटल एक्सपेंडिचर्स, तो इसका मतलब क्या हो गया? वो एक्सपेंडिचर जिसका कुछ लॉन्ग टर्म से कनेक्शन है, जिसका कुछ लॉन्ग टर्म से कनेक्शन है। अच्छा, कैपिटल का उल्टा है रेवेन्यू। इसका मतलब रेवेन्यू एक्सपेंडिचर मतलब जिसका लॉन्ग टर्म से कोई लेना देना नहीं है। मैंने ये नहीं कहा कि उसका शॉर्ट टर्म से लेना देना है, मैंने कहा कि साहब एक जिसका लॉन्ग टर्म से लेना देना है और दूसरा जिसका लॉन्ग टर्म से लेना देना नहीं है। तो हम आपके साथ आज उन एक्सपेंडिचर्स की बात करेंगे जो कैपिटल एक्सपेंडिचर्स हैं, यानी जिनका लॉन्ग टर्म में लेना देना है, या वो एक्सपेंडिचर जो रेवेन्यू नेचर के हैं जिनका लॉन्ग टर्म से लेना देना नहीं है। हर्ष कह रहा है सर मैंने ये ट्वेल्थ क्लास में ही पढ़ा था। हाँ, मजे की बात तो हर्ष ये है कि जो भी तुम पढ़ोगे फाउंडेशन में, मोस्ट ऑफ द आइटम तुम ऑलरेडी पढ़कर आए हो ट्वेल्थ क्लास में। ये अकाउंटेंसी में भी पॉसिबल है, ये इकोनॉमिक्स में भी पॉसिबल है, ये मैथमेटिक्स में भी पॉसिबल है। हो सकता है लॉ में आपके लिए ऐसा ना हो क्योंकि लॉ आपके लिए बिल्कुल नया हो, यानी मोर और लेस ये ट्वेल्थ क्लास ही है। बस हम चाहते हैं कि सीए में आने से पहले इन चीजों को और, जैसे आज आपने समझ लिया कि कैपिटल पूंजी नहीं है, ये पूंजी गलत बोलते हैं हम लोग, एक्चुअल में वर्ड इक्विटी है, लेकिन आम प्रयोग में यूज होता है कैपिटल, इसलिए भी हम कैपिटल बोल देते हैं। <clears throat> Your understanding? इसका मतलब ये, जैसे मैं दुकान पे जाके बोलता हूँ भैया एक बिसलरी देना, तो बिसलरी असल में ब्रांड है, बिसलरी थोड़ी ना मिल जाती है। मैं, मैं उससे मांग क्या रहा हूँ पानी, हो सकता है पानी मुझे किसी और कंपनी का दे रहा हूँ। तो वैसे ही वर्ड जो है equity is the precise term और कैपिटल वर्ड जो होता है ये लॉन्ग टर्म के कंटेक्स्ट में यूज होता है, ठीक है। एक और भी वर्ड है कैपिटल रिसीट और रेवेन्यू रिसीट, इसकी चर्चा हम बाद में करेंगे। ये दो डिस्कशन के पॉइंट्स हैं। इंस्टीट्यूट आपके फाउंडेशन में जो क्वेश्चंस पूछता है वो इसमें एमसीक्यू भी पूछ सकता है, ट्रू फॉल्स भी पूछ सकता है, सब्जेक्टिव भी पूछ सकता है, जो भी उसका आता है, क्योंकि आने वाले समय में हमारे पास इसमें कुछ एमसीक्यू का पार्ट भी इन्वॉल्व हो जाएगा, तो इसमें कुछ भी आ सकता है। ये दो नंबर के लिए हम आपकी तैयारी कराएँगे। पहले मैं अपने पास <clears throat> डिस्कशन करूँगा एक्सपेंडिचर के कंटेक्स्ट में ही।
<clears throat> हाँ पलक कह रहे हैं सर मैथमेटिक्स के लिए कोई स्ट्रेटजीज बताओ, how to good score. देखो पलक, ऐसा है मैथमेटिक्स के लिए तो मेरा खुद कंपार्टमेंट आई थी मैथ्स में, मैं आपको क्या बताऊंगा। <clears throat> बट मैं ये कह सकता हूं कि try to understand what you are doing, तो कोई मुश्किल बात नहीं है उसके अंदर। <clears throat> हाँ, हर्ष कह रहा है उन्होंने ब्रांडिंग ऐसी की थी कि पानी सोच के नाम बिसलरी। हाँ बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। <clears throat> स-, संयम, ध्रुव, ऋषभ यूट्यूब से देखो मैं सब लोगों के आप जो बातें हैं नाम नहीं ले पाऊंगा, तो आप निश्चिंत रहिएगा, मेरे सब आप दिल के भीतर हैं, घबराने की कोई बात नहीं है, ठीक है। मैं एक बात कहना चाहता हूं, लॉन्ग टर्म में मैं आपको यहां क्लासेस पढ़ा रहा हूं, इसका कोई फायदा है? एक ना एक दिन तो मैंने खत्म हो जाना है, सब कुछ संसार में छोड़कर जाना है। आप मेरे को थोड़ा ज्ञान दो, आप बोलो शर्मा जी क्यों इस उम्र के अंदर फाउंडेशन के चक्कर में पड़ गए हो, छोड़ो अब भजन सत्संग करो थोड़ा सा, ठीक है। क्या चक्कर में पड़ गए हो मुझे बोलो, आप मेरे को, मेरे दिमाग को इनलाइटन करो, प्रकाशमय करो, बोलो लॉन्ग टर्म में क्या फायदा, तो फिर मैं आपको बोलूंगा तुम्हें भी क्या फायदा, तुम भी चक्किन चक्करों में पड़ रहे हो, तुम भी अल्टीमेटली क्या करोगे, सीए बन के फिर पैसे कमाओगे, पैसे कमा के मौज करोगे, तुम आज से ही मौज कर लो, बात खत्म। हम सब अगर बहुत दूर तक देखते हैं तो सब कुछ, सभी एक्टिविटीज बेकार हो जाएंगी। Can you understand this points? हम बहुत दूर तक देखते हैं तो सभी एक्टिविटीज बेकार हो जाएंगी, वो सब की सब निरर्थक हो जाएंगी। वैसे ही मैं आपको फाइनेंस के टर्म में, अकाउंटिंग टर्म में बोलता हूं, सारे के सारे खर्चे, एक दिन तो आएगा सारे खर्चे जाएंगे पी एंड एल में, रहना जाए कोई। इसका मतलब ये <clears throat> हमारे पास कुछ भी नहीं बचेगा एक्सपेंडिचर में, सब का सब कहां जाने वाला है, सब का सब पी एंड एल में जाने वाला है। <clears throat> मुद्दा तो ये है, लॉन्ग टर्म में बहुत दूर तक देखते हो तो ये है। लेकिन हम आमतौर पे जब अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाते हैं तो कोई बहुत ज्यादा लॉन्ग टर्म नहीं, सिर्फ एक एक साल के अकाउंटिंग पीरियड में बनाते हैं। क्या आपने पढ़ा हुआ है ये? जब आप छोटे बच्चे थे तो आपको मैडम पढ़ाती थी डांट डांट के accounting period concept, accounting period concept.
उसे मैडम क्या कहती थी आपको? उसे मैडम कहती थी कि भाई हम अपना एक अकाउंटिंग पीरियड होता है, जैसे हमारे पास वन ईयर का एक अकाउंटिंग पीरियड है, हम एक साल के ही अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाते हैं। क्या ये ट्रू एंड फेयर होने चाहिए? फटाफट से बताओ, क्या ये ट्रू एंड फेयर होने चाहिए? तो द आंसर इज यस, ये ट्रू एंड फेयर होने चाहिए। <clears throat> मुझे ये बताओ, आप में से कुछ बच्चों ने कभी इस बारे में विचार किया है कि आपका जन्म जो हुआ है, भगवान ने कुछ कह के भेजा होगा? कुछ याद है भगवान ने जब धरती पर भेजा था तो क्या कह करके भेजा था? आप में से बताओ, कुछ याद है? आ, आ, <clears throat> अनीशा कह रहे नहीं, सिमर, सबको किसी को भी याद नहीं है। तुम्हें भगवान ने क्या बोल के भेजा था? जाओ नीचे फाइनेंस जगत के अंदर डॉक्टर की भूमिका निभाओ, डॉक्टर बनो जाके फाइनेंस जगत के। कोई घोड़ों का डॉक्टर बन जाता है, कोई कुत्तों का बन जाता है, कोई इंसानों का बन जाता है। तुम्हें किसका डॉक्टर बनाने के लिए बोला भगवान ने? जाओ कि तुम फाइनेंस के अंदर डॉक्टर बन जाओ। उसमें भी आगे बड़ी सारी फील्ड्स हैं कि आप उसके अंदर किसमें जाना चाहते हो। जैसे मैं आपको अकाउंटिंग के बारे में प्रोत्साहन दे रहा हूं, वैसे ही हो सकता है टैक्स वाले आपको कहें कि सर टैक्स के अंदर कैरियर बनाओ, लॉ वाले आपको बोले लॉ में कैरियर बनाओ। आपको अपना कैरियर इसी में से चूज करना है। अकाउंटिंग जगत में मैं आपको कह रहा हूं, आपका जन्म इसलिए हुआ है कि आपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को ट्रू एंड फेयर बनाना है। ये है जो भगवान ने तुम्हारे कान में धरती पे डालने भेजने से पहले बोला था, जा धरती पे जा, जाके वहाँ क्या करना, वहाँ जाकर के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को ट्रू एंड फेयर बनाना। अब ये बताओ, जब ट्रू एंड फेयर बनाना है, हाँ एक बच्चा कह रहा है मेरे को तो भगवान ने सीए बनने के लिए भेजा है। नहीं तो सीए बनने के बाद भी तो कोई गोल होगा ना तुम्हारा। सीए बन जाओगे तो उसके बाद हिमालय थोड़ा ना चले जाओगे तुम हर्ष। सीए बनने के बाद तुम्हारा क्या काम होगा? चाहे तुम्हारे मन में दो नंबर ही काम ही क्यों ना हो, कुछ तो दिमाग में होगा ना तुम सीए कर रहे हो तो। पर मैं आपको, ये मंदिर है, यहाँ पर मैं ये नहीं कहूँगा कि तुम सीए बन के दो नंबर ही काम करना। मैं बोलता हूँ सीए बन के फाइनेंशियल स्टेटमेंट को बना, मैं बिल्कुल true and fair financial statement बनाऊँगा। अब true and fair financial statement कैसे बनाओगे? तो ट्रू एंड फेयर के लिए अगर मान लो मैं कोई खर्चा करता हूँ, अगर वो खर्चा उसी अकाउंटिंग पीरियड का है तो क्या उसी में जाना चाहिए? फटाफट से बताओ। <clears throat> हाँ, सत्या कह रहे हैं सर पंकज गोयल सर को क्या हुआ? पंकज गोयल सर भी हमारे दिल के भीतर है, वो भी पढ़ाएँगे, मैं भी पढ़ाऊँगा, दोनों पढ़ाएँगे। नालायक सत्या।
तो मैं आपसे कह रहा हूँ कि क्या मुझे अपने पास <clears throat> कोई भी खर्चा होता है उस अकाउंटिंग पीरियड में, अगर उसका लॉन्ग टर्म कोई यूज़ नहीं है तो वो सारे रेवेन्यू खर्चे कहाँ जाने चाहिए? पीएनएल में जाने चाहिए। और जो खर्चे भी लॉन्ग टर्म में आपको फ़ायदा देंगे, वो सारे के सारे हमारे पास पीएनएल में नहीं जाने चाहिए। उसके लिए अलग जमा जगह बना दी, जिसका नाम है फ्रिज। है? फ्रिज। अच्छा ये बताओ, अगर मान लो आटा ज़्यादा गूंथ जाए तो क्या करते हो? <clears throat> मम्मा से पूछो, तुम घर में ही बैठे हो, जरा मम्मा से पूछो, मम्मा मम्मा, अगर आटा ज़्यादा गुथ जाता है तो फिर क्या किया जाता है? फटाफट से बताओ आप में से किसी को। वेरी गुड, बच्चे ने कहा फ्रिज में डाल देते हैं, बहुत अच्छी बात है। एक बच्चा कह रहा और डाल देते हैं, अरे फ्रिज में रख देते हो। जिसके बेनिफिट लॉन्ग टर्म में है वो गैस पे नहीं जाते, वो फ्रिज में जाते हैं। तो कैपिटल एक्सपेंडिचर जिसका फ़ायदा लॉन्ग टर्म में है वो बैलेंस शीट में जाता है। तो बैलेंस शीट क्या है भला, फटाफट से बताओ, बैलेंस शीट क्या है भला? बैलेंस शीट हमारी फ्रिज है, हम वहाँ रख देते हैं। इसका मतलब ये कि वहाँ अच्छा ये बताओ, क्या मैंने जो बात कही थी, एक दिन तो आएगा फ्रिज में से निकलेंगे, जाएँगे चूल्हे पे सारे खर्चे वो ला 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 ला, इसका मतलब वो खर्चे कहाँ जाएँगे? जाएँगे तो वो भी पीएनएल में, लेकिन ट्रू एंड फेयर के हिसाब से जाएँगे। यानी हमारे पास वो खर्चे अभी कहाँ पर जाएँगे? अभी वो जाएँगे फ्रिज में, यानी कैपिटल एक्सपेंडिचर गया बैलेंस शीट में, और बाद में वो कहाँ पर आ जाएगा? बाद में वो आएगा रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, यानी कि पीएनएल में राइट ऑफ हो जाएगा। इसका मतलब ये कि अकाउंटिंग ट्रीटमेंट बताओ जरा शॉर्ट में कि कैपिटल एक्सपेंडिचर का अकाउंटिंग ट्रीटमेंट क्या है। अब पेपर में मत लिख देना कि हाँ कैपिटल एक्सपेंडिचर को फ्रिज में डालते हैं। अरे पेपर में फ्रिज में लिख कर आओगे तो तुम्हारे को भी फ्रिज में डाल दिया जाएगा। <clears throat> हाँ, मैप अकेडमी कह रहे हैं equity not only represents owners equity, it may also represents outsiders equity. Equity simple means हिस्सेदारी in sundry assets. Am I correct? देखो, हम अपने पास जब बात करते हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की, तो मैप जी हमारी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में इक्विटी जो रिप्रेजेंट करती है हमेशा ओनर्स की इक्विटी होती है। ओके, तो इसका मतलब हम अपने ही कंटेक्स्ट में बात कर रहे हैं। बाकी जो है उनको हम डेट वर्ड बोलते हैं, we call them debt. Okay, तो इसलिए जो टर्म्स यूज की जाती है वही यूज करेंगे। आप अगर मान लो अखबारी टर्म्स यूज करेंगे तो फिर तो कहीं निकल आएगा मतलब। तो मैं आपसे कह रहा हूं, हम अपने पास अपनी बैलेंस शीट जो है उसके अंदर एग्जाम में लिख कर आएँगे कि वो बैलेंस शीट में जाता है। अच्छा, बैलेंस शीट में भी कहां जाएगा? वहाँ पर भी बड़े सारे, आपको पता है फ्रिज में भी बड़े सारे खाने होते हैं, फटाफट से बताओ। <clears throat> हाँ, ट्वेल्थ में अभी मैंने पढ़ रहा हूं तो जून का अटेम्प्ट है, तो बाकी वाली बातें बाद में करेंगे, हम पढ़ाई की बात कर रहे हैं। मोहम्मद शिरासिया, ठीक है? तो पढ़ा, पढ़ाई की बात करेंगे। तो मैं आपसे कह रहा हूं, फ्रिज में भी कई खाने होते हैं, वैसे ही बैलेंस शीट में भी कई खाने होते हैं। जैसे कि हम बोलते हैं ये प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट है, जिसको आज पुराने जमाने में क्या बोलते थे? फिक्स्ड एसेट्स। आजकल फिक्स्ड एसेट का क्या नाम हो गया है? प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट है, वही फिक्स्ड एसेट्स। फिर वैसे ही टेंजिबल के बाद इनटेंजिबल एसेट्स भी आते हैं। बायोलॉजिकल एसेट गाय भैंस रखी हुई हैं हमने अपने पास एसेट, उसके भी तो बेनिफिट्स हमको लॉन्ग टर्म तक मिलते हैं। हमारे पास ऐसे कई एसेट्स होते हैं, हम उनको अपने फ्रिज में, फ्रिज में दो तरह के मुख्य दो खाने हैं। वैसे आपके फ्रिज में भी क्या मुख्य तरह के दो खाने हैं? दो खाने मतलब अब आप खाने को क्या बोलेंगे भाई बताओ जरा, दो तरह के खाने को क्या बोलेंगे? डिब्बा बोलेंगे, जगह बोलेंगे? तो दो तरह के स्पेस है फ्रिज में, एक है करंट और दूसरा है नॉन करंट। ओके, तो हम इस तरह से, क्या आपके फ्रिज में भी होता है एक में बर्फ जमती है एक में नहीं जमती है? बिल्कुल। आज तुम घर में जाके बैलेंस, बैलेंस शीट को देखना, फ्रिज को खोलना, खोल के खड़े होकर देखते रहना, कर अरे यार तेरे को मैं पहचाना ही नहीं, मैं इतने साल तक मम्मा यहाँ पर किचन में काम करती रही, मैं तेरे को पहचाना ही नहीं, तू ही तो मेरी बैलेंस शीट है। और उसके पैरों में लेट जाना, एक बार फ्रिज को नमस्कार करना, फिर गैस के पास जाना और गैस को भी जाके नमस्कार करना, अरे यार तेरे में जो जाएगा स्वाहा, स्वाहा को क्या बोलते हैं हम लोग, फटाफट से बताओ, हम स्वाहा को क्या बोलते हैं अंग्रेजी में? Return off. जब भी मैंने कहा डेप्रिसिएशन रिटर्न ऑफ, इसका क्या मतलब है? स्वाहा, इसका मतलब वो क्या हो गई? खत्म हो गई। तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर को हम क्या करते हैं? स्वाहा। और कैपिटल एक्सपेंडिचर को क्या करते हैं? फ्रिज में डाल देते हैं। अब फ्रिज में कहां डालते हैं? करंट और नॉन करंट की दो जगह बनी हुई है, दो खाने बने हुए हैं, डिपेंडिंग अपॉन। सर ये हमें नहीं पढ़ाया जाएगा कि सर ये रेवेन्यू में ये करंट में कब आता है, नॉन करंट में। जब तुम इंटरमीडिएट में आओगे सबसे पहली क्लास में आपको ये बताया जाएगा, इसलिए अभी आपको उसकी चिंता नहीं करनी है। और फाउंडेशन में भी कहीं ना कहीं उसका फाइनल अकाउंट का चैप्टर आएगा, वहां पर भी डिस्कस किया जाएगा। ओके, चलिए, तो मुझे फटाफट से ये बताओ, <clears throat> हम अपने पास कैपिटल और रेवेन्यू में <clears throat> डिफरेंशिएशन क्यों करते हैं? अगर एग्जाम में सवाल आ जाए कि हम ये कैपिटल और रेवेन्यू में करते क्यों हैं डिफरेंशिएशन, तो बताओ आवाज क्या आनी चाहिए? क्योंकि हम true and fair financial statement बनाना चाहते हैं। इसका मतलब इस साल में इसी साल के खर्चे आने चाहिए और जिनका बेनिफिट भी फ्यूचर में है वो खर्चे इस बार में नहीं आने चाहिए।
इससे मेरा ट्रू प्रॉफिट आ जाएगा और मेरी ट्रू जो फ्यूचर के एडवांटेजेस हैं वो बैलेंस शीट में ट्रूली रिफ्लेक्ट होंगे। देयरफॉर आपका पर्पस इस चैप्टर को पढ़ने का क्या है, वो क्या है? इन अकाउंटिंग पीरियड। अच्छा, क्या ये वर्ड अकाउंटिंग पीरियड बड़ा इंपॉर्टेंट हो गया? फटाफट से बताओ, क्या ये अकाउंटिंग पीरियड बड़ा इंपॉर्टेंट वर्ड हो गया? The answer is yes, accounting period एक बड़ा इंपॉर्टेंट वर्ड हो गया, क्योंकि लॉन्ग टर्म में तो सबका सभी कहाँ चला जाएगा? चूल्हे में। जो ज्यादा आटा बन गया है, क्या वो कुछ अभी और कुछ बाद में कभी जाएगा तो चूल्हे पर ही। इसका मतलब मैं अपने पास उनको कैपिटल में डाल देता हूं, क्योंकि अकाउंटिंग पीरियड यानी उस पीरियड में वो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर नहीं है, बाद में वो कैपिटल एक्सपेंडिचर या तो कैश में रूपांतरित हो जाएगा, नहीं तो उठा करके उसे राइट ऑफ किया जाएगा, यानी आएगा तो वो भी कहां पर? सागर में। <clears throat> तोहरे ताल मिले नदी के जल में, नदी मिले सागर में, सागर मिले। ऑडियो में कोई प्रॉब्लम बता रहे हैं बच्चे। <clears throat> करंट जो बिजनेस साइकिल है <clears throat> में रियलाइज हो जाने वाले हैं। हाँ बिल्कुल ठीक, प्रांजल ने कहा करंट क्या होते हैं और नॉन करंट होते हैं, बिल्कुल ठीक बता रहे हैं आप उसके अंदर, ठीक है। <clears throat> अच्छा, वो कह रहे हैं वॉइस आ रही है किसी की, लगता है उनके अपने कुछ प्रॉब्लम रही होगी लोकल। वापिस आइए, <clears throat> ये देखें, ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। Revenue expenditure goes to profit and loss account. अच्छा, आपने और कुछ नहीं करना है, <clears throat> आपने और कुछ नहीं करना है, जो ये नोट्स लिखे हैं इन्हीं नोट्स को करना है। सारे के सारे क्वेश्चन धड़ाधड़ होंगे और मजे की बात है वो सारे के सारे क्वेश्चन आप खुद करेंगे, मैं नहीं कराऊंगा। मैं तो फिर क्या करूंगा, होमवर्क में दे दूंगा और बोलूंगा अगली क्लास में डिस्कस करेंगे। यानी हम सिर्फ कॉन्सेप्ट की बात करेंगे, कोई रट्टाफिकेशन नहीं, सारी डिस्कशन करेंगे। यहां पर नोट्स लिखे हैं, आपने कुछ लिखना नहीं है, बस इन्हीं नोट्स को आपने अपने पास यूज करना है और उसके बाद आपने सारे सवाल घर पर करने हैं। ओके, <clears throat> हाँ, रिया कह रहे हैं एडवर्टीजमेंट एक्सपेंडिचर कहाँ जाएगा, वो बाद की बात है रिया, थोड़ा सा बहुत आगे चले गए इसलिए इतनी दूर तक मैं अभी नहीं जाऊंगा, ठीक है, वापिस आइए। <clears throat> तो मैंने कहा रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कहाँ चला जाएगा, तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर चला जाएगा भाई, <clears throat> तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के लिए ये या, यहां लिखना है, <clears throat> रेवेन्यू एक्सपेंडिचर जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। <clears throat> अच्छा, आप देखो मेरे पास यहाँ जो पेन है उसमें रंग भी बदलते थे, और रंग कहाँ से बदलते थे मैं ये भूल गया, रंग कहाँ से बदलते थे, हैं, रंग कहाँ से बदलते थे, चलो छोड़ो, रंग क्या करेंगे बदलकर, <clears throat> क्या ब्लैक से ही लिख दें तो चलेगा? <clears throat> हम ब्लैक से ही लगा देते हैं, ठीक है, थोड़ा सा, थोड़ा। अब क्या है ना, उम्र का तकाजा है। अब हम कहा, अब हम कॉपी पे लिखने वाले तो बताओ। अब आप नोटिस कर रहे हैं सारे टीचर मॉडर्न हैं, वो Hand Written Notes देते हैं आपको, तो क्या वो ट्रूली हैंड रिटन होते हैं? नहीं, वो सब कंप्यूटर सेट होते हैं। पर हमारे ये ट्रूली हैंड रिटन है क्योंकि हम देसी आदमी हैं। तो मुझे उम्मीद है आप इस बात को मान लेंगे कि चलो ठीक है, ये ऐसे ही है तो कोई दिक्कत नहीं है। अब हम इससे ही कर रहे हैं, ब्लैक पेन से ही कर रहे हैं, कोई बात नहीं। तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर जो है, जो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होता है, ये कहां जाता है? ये पीएनएल में जाता है। और कैपिटल एक्सपेंडिचर जो है ये कहां जाता है? ये बैलेंस शीट में जाता है। ये कहां जाएगा? बैलेंस शीट यानी फ्रिज में जाएगा, ठीक है। <clears throat> Fridge, ये फ्रिज में जाएगा, <clears throat> ठीक है। अच्छा, फ्रिज में कब जाएगा? In the current accounting period, यानी इस पीरियड के अंदर। क्या ये इंपॉर्टेंट है? The answer is yes. <clears throat> लेकिन क्या एक दिन ऐसा आएगा कि ये भी चला जाएगा पीएनएल में, लेकिन इसमें कई अकाउंटिंग पीरियड लग सकते हैं। इसका मतलब जैसे जैसे आप उसके बेनिफिट डिराइव करेंगे वैसे वैसे ये भी हमारे पास कहां चला जाएगा? प्रॉफिट एंड लॉस में चला जाएगा। मेरे को बहुत सारे बच्चों ने कहा है कि आप इधर से ऊपर देखो, उधर देखो। अब वहां पर मुझे नहीं पता कौन से डॉट की आप बात कर रहे हैं। छोड़ो जी छोड़ो, हम ब्लैक पेन से लिखेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है, क्योंकि हम ब्लैक एंड व्हाइट आदमी हैं। <clears throat> हाँ, अनन्या कह रहे हैं क्या ये नोट्स ग्रुप में भेज देंगे? पक्का पक्का भेज देंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। हालांकि नोट्स आपको ऑलरेडी एलएमएस पर भेज रखे हैं, पर जो मैंने हिंदी में लिखा है अगर आप वो भी चाहते होंगे तो भी भेज देंगे, ठीक है। <clears throat> हाँ, अनीश कह रहा है टेंजिबल एसेट्स का क्या दूसरा नाम प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट है? The answer is yes. संयम <clears throat> और ओ my God दीपक और हिमांशु और दर्पण और राघव और ऋषभ और स्मृति और विशाल, <clears throat> चलिए इधर आइए। <clears throat> इसका मतलब, अरे नहीं नहीं, इधर से पहले मुझे क्या करना है, इधर से वापस जाना है और इधर से जाकर के <clears throat> इसका मतलब सारा झमेला अकाउंटिंग पीरियड डाल रहे हैं और अकाउंटिंग पीरियड की वजह से ही, अकाउंटिंग पीरियड की वजह से ही हमें अपने पास कैपिटल और रेवेन्यू को आइडेंटिफाई करना पड़ता है कि इस साल के लिए क्या कैपिटल है और क्या रेवेन्यू है, इसलिए ऐसा करना पड़ता है। अब मुझे ये बताओ, <clears throat> हम जो ये पढ़ रहे हैं, क्या ये परवीन शर्मा का ज्ञान है? नहीं। हमें कौन बताता है कैपिटल और रेवेन्यू के बारे में? तो सुनो मेरे बच्चों ध्यान से, कुर्सी दे दो जरा। <clears throat> Capital क्या है और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या है? <clears throat> देखो, कैपिटल एक्सपेंडिचर और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर की जो ज्ञान है, जो गाइडेंस है, क्योंकि आप चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं, क्या हर चीज का कोई रेफरेंस होना चाहिए? The answer is yes. तो ये जो गाइडेंस है ये कहाँ पर गिवन है? ये गाइडेंस गिवन है हमारे पास in accounting standards and Indian accounting standard. उस दिन पंकज गोयल सर आपको पढ़ा रहे थे ना, इंड एएस, इंड एएस क्या होते हैं। तो ये इंड एएस बेसिकली को फुल फॉर्म उसकी क्या थी? Indian accounting standard. CA final में आपने कहां पढ़ने हैं? इंड एएस पढ़ने हैं। इंटरमीडिएट में क्या पढ़ने हैं आपने? एएस पढ़ने हैं। तो ये जो कैपिटल और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर का ज्ञान है ये कहां से आ रहा है? ये वेरियस स्टैंडर्ड्स का एक क्रक्स है जो आपको निकाल कर दिया जा रहा है। ओके, तो ये उनका एक बेसिक जनरलाइज्ड कॉन्सेप्ट है। तो इसलिए हम कहीं पर भी हवाला नहीं दे पाएंगे कि ये कहां लिखा हुआ है। हम बोलेंगे कि ये हमारे वेरियस स्टैंडर्ड्स में एक्सप्लेन्ड है, उसका जनरलाइज्ड शॉर्ट वर्जन है। इसका मतलब क्या आप सीए इंटरमीडिएट में आएंगे तो वहां पर फिर झगड़ा आ जाएगा कि ये कैपिटल एक्सपेंडिचर है कि रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। हाँ, वहां फिर झगड़ा हो जाएगा। लेकिन इंटरमीडिएट में जो झगड़ा आएगा वो बड़ा स्पेसिफिक होगा कि प्रॉपर्टी प्लांट का क्या करना है, उसमें क्या कैपिटलाइज करना है और क्या कैपिटलाइज नहीं करना। कैपिटलाइज मींस कैपिटल एक्सपेंडिचर। तो वो झगड़ा हमारे पास जो कवर होगा वो हमारे पास अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 10 में कवर होगा। सीए फाइनल में जाओगे तो इंड एएस 16 में कवर होगा। ये नहीं वो चीज बाद में आएगी, अभी इंटरमीडिएट में हल्का हल्का जो गाइडेंस है वो आपको अलग अलग यहां पर दी जाएगी। ठीक है, ये एक जनरलाइज्ड कॉन्सेप्ट है और इसमें कुछ नहीं, आपके लिए ये बात रेलेवेंट नहीं है। इसका मतलब ये जो पॉइंट है ये आपके एग्जाम के लिए रेलेवेंट नहीं है। एग्जाम के लिए आपको कोई नहीं पूछने वाला कि ये आप पर जो पढ़ रहे हैं ये कॉन्सेप्ट कहां पर है। अच्छा, एक बच्चे ने पूछा है सर रियल लाइफ में एप्लीकेशन जब होती है <clears throat> वो कैसे होती है? रियल लाइफ में ये कॉन्सेप्ट अप्लाई नहीं होंगे। ये मैंने कहा ना ये शॉर्ट फॉर्म है। रियल लाइफ में आपके एएस आपको गाइड करेंगे और इंड एएस आपको गाइड करेंगे। और एक वहां पर और भी चीज होती है जिसका नाम होता है फ्रेमवर्क। ठीक है, कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क नाम होगा सीए फाइनल में और फ्रेमवर्क नाम होगा इंटरमीडिएट में। ये भी आपको यूज करना पड़ता है, बट अभी ये जनरलाइज उन सब की समरी है। जैसे मैं आपको बोलता हूं बताओ गीता को अगर मान लो दो पंक्तियों में समझाना हो तो क्या कहें? <clears throat> फटाफट से बताओ, गीता में मुझे बताओ, गीता को दो लाइन में अगर बताना हो तो क्या करें? <clears throat> कह सकते हैं ना, अपना अपना कर्म किए जा, फल की चिंता मत कर। क्या ये गीता की बात है? ये बड़ा क्रक्स वाली बात हो गई। तो इसका मतलब ये अब अल्टीमेटली आपको अगर और डिटेल में पढ़ना है तो बाद में पढ़ना है, तो आपको सिर्फ क्रक्स बताया जा रहा है कैपिटल एक्सपेंडिचर रेवेन्यू एक्सपेंडिचर का। ओके, ज्यादा आपको इससे ज्यादा गहराई में नहीं जाना। इसका मतलब मैंने कहा हम आपके साथ जो पढ़ रहे हैं वो एक जनरलाइज्ड कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हैं, ठीक है, हम एक जनरलाइज्ड कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे इसके अंदर, ठीक। आइए जी आगे चले। सबसे पहले अब हमारा टॉपिक स्टार्ट होता है जिसमें दो नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा, <clears throat> जिसमें दो नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा। <clears throat> सुनो ध्यान से, कोई भी एक्सपेंडिचर कर दो, <clears throat> कोई भी एक्सपेंडिचर कर दो, तो उसको जानने के लिए कि ये कैपिटल है कि रेवेन्यू है, आपको स्टेप वन पर क्या करना चाहिए। यहाँ के स्टेप से पहले मैं बात कर रहा हूँ। You must be clear in your mind for the accounting periods. जैसे मान लो मैं आपसे कह रहा हूँ कि I am preparing the financial statements for the month of, for the month of, year नहीं बोला, मंथ ऑफ मई 2023। इसका क्या मतलब हुआ कि मेरा जो अकाउंटिंग पीरियड है वो सिर्फ एक महीना है। तो इसका मतलब कोई भी एक्सपेंडिचर जिसका बेनिफिट इस एक महीने से आगे जा रहा है वो सारे एक्सपेंडिचर कौन से होंगे? Capital expenditure. You are understanding my points? इसका मतलब अगर मैं कहूँ कि मेरा अकाउंटिंग पीरियड है फॉर वन मंथ, तो आपका दृष्टिकोण का मुद्दा ये हो जाएगा विद इन वन मंथ जो है वो खर्चे कैपिटल एक्सपेंडिचर है कि वो खर्चे रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। अगर मैं कहूँ मेरा अकाउंटिंग पीरियड है वन ईयर, इसका मतलब आप बोलेंगे कि अगर उसका बेनिफिट विद इन वन ईयर मिल जाने वाला है तो वो रेवेन्यू है, और अगर विद इन वन ईयर नहीं आना है तो उसका बेनिफिट आपका कैपिटल एक्सपेंडिचर में चला जाएगा। ओके, <clears throat> map कह रहा है क्या, क्योंकि हम अकाउंटिंग में गोइंग कंसर्न अजम्पशन लगाते हैं, hence we have to classify the expenditure as capital and revenue. Map academy, देखो जो हम गोइंग कंसर्न वाला मुद्दा है वो एक हमारा अलग ए एस वन का मुद्दा है, वो एक हमारी अजम्पशन होती है, उस अजम्पशन से हमको ऐसा करना पड़ता है, ठीक है। बाकी अभी मेरा वो मुद्दा नहीं है इसलिए I am not going into that, ठीक है। <clears throat> आ, एक बच्चे ने पूछा है क्या आप सीए फाउंडेशन कराएँगे पूरा? देखो मैं पूरा नहीं कराऊँगा, मैं वही पार्ट कराऊँगा जो जो आपके बेस के लिए बहुत जरूरी है, ठीक है। तो इसका मतलब मैं और पंकज गोयल सर मिलकर के आपके कॉन्सेप्ट्स को कवर करेंगे और मिलकर के आपके साथ डिस्कशन करेंगे और आपके कॉन्सेप्ट्स को बिल्ड करेंगे। ओके, तो देर इज नो नीड कि आप उसमें चिंता ज्यादा करें, आप अच्छे से आपकी तैयारी कराई जाएगी, ठीक है। <clears throat> अच्छा, अभय कह रहा है सर एक्सपेंस में और एक्सपेंडिचर में क्या अंतर होता है? एक्सपेंडिचर वो है जिसका पता नहीं है वो कैपिटल है कि रेवेन्यू है, और एक्सपेंस वो है जो पता है वो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। ओके, इसका मतलब जो भी रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है आप उसको एक्सपेंस बोल देते हैं, लेकिन एक्सपेंडिचर एक वाइडर टर्म है। एक्सपेंडिचर बोलता हूं तो it can be capital expenditure, it can be revenue expenditure. Okay, <clears throat> हाँ, तो, तो, एक बच्चे ने कहा आपने सीए फर्स्ट अटेम्प्ट में कर ली थी, <clears throat> मूछों पे ताप दे दूं, सीए फाइनल रैंक होल्डर हूं, सीए इंटरमीडिएट रैंक होल्डर हूं, ठीक है, और यूनिवर्सिटी का भी टॉपर हूं, दिल्ली यूनिवर्सिटी का टॉपर हूं, और मेरे हंड्रेड परसेंट मार्क्स आए, और ओलंपियाड का भी मैं विजेता हूं। तो इसलिए ऐसा ना समझ लो मेरी कंपार्टमेंट आई थी तो मतलब वो कंपार्टमेंट आई थी चौथी क्लास में, ठीक है, <clears throat> तो चौथी में हम नालायक थे, उसके बाद हम बदल गए, हमारे दोस्त बदल गए, हम बदल गए, ठीक है। <clears throat> वापिस आइए। <clears throat> तो मैंने कहा सबसे पहले जब आपको जानना होता है कि कैपिटल क्या है और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या है, तो सबसे पहले ना अपने दिमाग में पहले पीरियड को दिमाग में ले आया करो। <clears throat> सबसे पहले तो पीरियड को ले आया करो कि आप किस पीरियड की बात कर रहे हैं, क्योंकि लॉन्ग टर्म बोलते हैं तो क्या आपके मन में क्वेश्चन नहीं आता लॉन्ग टर्म का क्या मतलब है? जिन बच्चे की क्वेरी आई थी, अदिति आपकी क्वेरी आई थी, <clears throat> मैं जब बोलता हूं कि इसका लॉन्ग टर्म, तो वर्ड लॉन्ग टर्म में कोई लिमिट लग जाएगी, कितना लॉन्ग टर्म? ओके अदिति, तो मैंने कहा कि मैं वन मंथ के लिए स्टेटमेंट बना रहा हूं, तो इसका मतलब वन मंथ से ऊपर आते ही लॉन्ग टर्म हो गया। You are understanding? मैंने कहा मैं वन ईयर के स्टेटमेंट बना रहा हूं, तो वन ईयर से लॉन्ग आते ही लॉन्ग टर्म हो गया। और अदिति, हम एक साल से ऊपर कभी भी नहीं जाते हैं, इसका मतलब हमारे financial statement within one year बनते ही बनते हैं। ऐसा आपके पास लिखा हुआ है लॉ में भी, और ऐसा लिखा हुआ है इंड एएस वन में भी कि आपको हर एक साल में फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने चाहिए। देयरफॉर हम विद इन वन ईयर की बात करते हैं एट द मोस्ट, लेकिन छोटे में हो सकता है महीने की बात करें, छोटे में हो सकता है क्वार्टर की बात करें। गॉट इट? इसका मतलब हमारे लिए बेसिक साइकिल, बच्चे ने कहा क्या एक साल का ही होता है, बेसिक साइकिल एक साल का ही होता है, ठीक है। <clears throat> हाँ, ऋषभ ने कहा ये बात कैसे डिसाइड करनी है कि मैंने एक साल बनानी है। मैंने कहा ना बेस्ट अजम्पशन एक साल की चलती रहेगी, तो you will always continue to think कि we are preparing in one year, unless वो आपको कह दे कि आप तीन महीने के लिए बना रहे हैं, ठीक है। <clears throat> हाँ, तो अदिति ने कहा अगर सर हम एक महीने के स्टेटमेंट बना रहे हैं और मेरे खर्चे का बेनिफिट लॉन्ग टर्म एक महीने से ज्यादा हो गया है, तो क्या ये कैपिटल एक्सपेंडिचर है? The answer is yes. Got it Aditi? हम इस तरह से आइडेंटिफाई करेंगे। <clears throat> अच्छा, एक बच्चा कह रहा है सर फिर से बताना कि कैपिटल एक्सपेंडिचर और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर का क्या मतलब है। तो देखो <clears throat> एक्सपेंडिचर्स, ठीक है। <clears throat> इसे पतला कर दूं क्या? हाँ पतला तो कर सकते हैं शायद। किधर से पतला होगा? इधर से ही <clears throat> उतना ही है, चलो छोड़ो कोई बात नहीं। एक्सपेंडिचर्स, तो एक्सपेंडिचर कितने तरह के हो गए बताओ जरा मुझको। <clears throat> एक कैपिटल एक्सपेंडिचर और एक रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, ठीक है। <clears throat> एक्सपेंडिचर कितने तरह के हो गए? एक हो गए कैपिटल एक्सपेंडिचर और एक हो गए रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। अरे कोई दिक्कत नहीं है, मुझे सिखाने के लिए बार बार आए जा रहे हैं कि ये करो वो करो, ऐसी तैसी कराओ तुम, ठीक है। <clears throat> आपको कोई दिक्कत तो नहीं, मोटा दिख रहा है पतला दिख रहा है, आपको तो दिक्कत नहीं है ना? <clears throat> फिर मैं बाद में इनसे ट्रेनिंग लूंगा कैसे करते हैं। <clears throat> तो जो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होता है, जो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होता है, <clears throat> इसी को एक्सपेंस बोलते हैं। आ हा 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 हा। तो मुझे फटाफट से बताओ, <clears throat> मुझे फटाफट से बताओ, एक्सपेंडिचर वाइडर हुआ कि एक्सपेंस वाइडर हुआ? फटाफट से बताओ, विच टर्म इज वाइडर? तो वर्ड एक्सपेंडिचर इज वाइडर, ओके। और विच टर्म इज नैरो? मैं जब बोलता हूं एक्सपेंस, तो एक्सपेंस कैपिटल एक्सपेंस नहीं है, वो पी एंड एल की आइटम हो गई। गॉट इट? तो इसका मतलब ये है, ये किसी बच्चे ने कहा था दोबारा से बता दो, थोड़ा मोटा मोटा लिखा गया लेकिन कोई बात नहीं, वापिस आइए। अच्छा ये लाइन कहां से लग गई, ये लाइन को हटा देते हैं <clears throat> और इधर आ जाते हैं। तो हमने आपसे कहा कैपिटल एक्सपेंडिचर को जानने के लिए सबसे पहला पॉइंट बताओ क्या हो गया। आपके दिमाग में पीरियड तो पता होना चाहिए कि आप किसकी बात कर रहे हैं। अब ये जानने के लिए कि उसके अंदर उसका <clears throat> कैपिटल एक्सपेंडिचर है, हम अपने पास क्या करेंगे, हम इसके बाद <clears throat> ये क्या हो गया, आ, क्या करें इसको, इसको क्या बोलूं, ये कह रहा है पहले कुछ कह रहा है ये <clears throat> है? उनको पूछो क्या लिख करना है इसके अंदर। बच्चा कह रहा है इसे ब्लॉक कर दो, ओके तो ब्लॉक कर दिया, ओके हमने ब्लॉक कर दिया, आपने कहा ब्लॉक कर दो तो हमने ब्लॉक कर दिया और ठीक भी हो गया उससे। <clears throat> तो कैपिटल एंड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में हम टू स्टेप अप्रोच लगाते हैं। <clears throat> Now what is two step approach? आपका इंस्टीट्यूट ना आपको कोई भी खर्चा बताएगा और पूछेगा ये कैपिटल है कि रेवेन्यू। अब ध्यान से सुनना मेरी बात को, चौकन्ने होकर, ठीक है। <clears throat> चौकन्ने मतलब कान दो तो है ही है, खींच के ऐसे कर लो तो चार हो गए, ठीक है। वैसे और कान चार नहीं हो सकते, ये हो गए चौकन्ने, ये नहीं अगल बगल की बातें बंद और सीधी बात सीधा सुने। <clears throat> कैपिटल एक्सपेंडिचर है कि रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है, ये जानने के लिए आपको अपने पास स्टेप नंबर वन पे कोई कंडीशन चेक करनी है। अगर वो कंडीशन हो गई पूरी तो ये खर्चा है कैपिटल एक्सपेंडिचर, वरना क्या है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। क्या आप मेरी बात समझ रहे हैं? इसका मतलब ये हो गया कि मैं आपको एक तालिस्मान दे रहा हूं, मैं आपको एक टेस्टिंग का तरीका बता रहा हूं। आपको जैसे खर्चा दिया जाता है, जैसे रेड लिटमस ब्लू लिटमस होता था ना, वैसे ही टेस्ट करना है आपने कि अगर वो खर्चा जो है वो कोई कंडीशन पार कर गया, मैं कितनी कंडीशन बताऊंगा? तीन कंडीशन, चौथा इंडिकेटर। कितनी बातें बताऊंगा? तीन कंडीशन, चौथा इंडिकेटर। पहले तीन की बात करेंगे, तीन में से कोई भी एक, ये बताओ सीए बनने के लिए फाउंडेशन, इंटर, फाइनल तीनों पास करने हैं कि तीनों में से कोई एक पास करना है? काश ऐसा होता, सीए बनने के लिए तीनों में से कोई एक पास कर लो, फाउंडेशन कर लो तो सीए हो जाओ, इंटर पास कर लो तो हो जाओ, फाइनल पास कर लो तो हो जाओ। ऐसा होता नहीं है, ऐसा होता नहीं है। वहां तीनों कंडीशंस पार करनी पड़ती हैं। लेकिन यहां मैं बोल रहा हूं सिर्फ तीन में से कोई भी कंडीशन पार हुई, कोई भी कंडीशन पार हुई तो वो क्या बन जाएगा? Capital expenditure. रट्टा नहीं लगाना, सिंपली आपने क्या करना है, सुनना है कि अच्छा ठीक है, आपको कोई भी खर्चा दिया जाएगा, आपने बताना है कि उस खर्चे का क्या इफेक्ट होगा। ओके, <clears throat> सबसे पहले जो हमारी वो बेंचमार्क कंडीशन है वो तीन है, आपके नोट्स में लिखी हुई है। बताओ ए नंबर पे कौन सी लिखी है? Expenditure which generates enduring benefits. Enduring benefit मतलब लॉन्ग टर्म बेनिफिट। यहां लॉन्ग टर्म क्या मतलब क्या हुआ, कितना लॉन्ग, फटाफट से बताओ। मैंने कहा लॉन्ग टर्म बेनिफिट, फटाफट से बताओ। What does long term means? How much long have to you have to take? You have to take in general sense more than one year. और अगर मैं कहूं कि मैं बना रहा हूं ओनली फॉर थ्री मंथ्स, मैं अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना रहा हूं ओनली फॉर थ्री मंथ, तो आप क्या बोलेंगे? थ्री मंथ के बाद वालों को आप लॉन्ग टर्म बोल देंगे। ओके, तो इसका मतलब ये पीरियड जो होता है आप इस तरह से चेक करते जाओगे। अगर वो बेनिफिट आप, अगर वो खर्चा आपको बेनिफिट देगा, एंड्योरिंग मतलब लॉन्ग टर्म बेनिफिट देगा, हम्म, या वो खर्चा इनहेंस करेगा वैल्यू ऑफ एसेट्स, यानी आपके एसेट की वैल्यू को इनहेंस करेगा, या तीसरा नंबर वो आपको मदद करेगा इन फ्यूचर रेवेन्यू एक्सपेंड जनरेशन, यानी वो फ्यूचर में रेवेन्यू जनरेट करने में आपकी मदद करेगा। अगर ये तीन में से कोई भी कंडीशन पार हो गई तो क्या होगा, फटाफट से बताओ। इन तीनों में कोई भी कंडीशन पार हो गई तो बताओ क्या होगा। <clears throat> ये कैपिटल एक्सपेंडिचर होगा। सर मतलब ये तीन ही देखने हैं या कुछ और भी देखना है? तीन के बाद एक सावधानी भी है। तीन को देखने के बाद एक सावधानी भी है। वो सावधानी है ये वाली। <clears throat> वो सावधानी है ये वाली कि आपको ये सावधानी भी देखनी पड़ेगी। ओ my God, इसका मतलब क्या? <clears throat> अगर मान लो ये दोनों चीजें देख लें, बाकी क्या बन जाएगा? बाकी बन जाएगा रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। तो मुझे फटाफट से बताइए <clears throat> हमारे पास पॉइंट कौन कौन से निकला है? Number one, test any of the three conditions. क्या देखना है आपने? Test any of the three conditions तथा चेक कुछ गड़बड़ घोटाला तो नहीं, यानी स्टेप टू लगाकर चेक करेंगे कोई गड़बड़ घोटाला तो नहीं, ये करना है आपने। अच्छा, इंस्टीट्यूट कई बार आपको बोलता है कि why this is capital expenditure, give reasons. तो अगर आपको रीजन देगा तो क्या दिल से रीजन दोगे कि जो यहाँ लिखा है वो रीजन दोगे? अगर आपको कहता है बताओ कि ये क्यों कैपिटल एक्सपेंडिचर है, तो आप क्या करोगे? आप जो मैंने ये आंसर दिए ना वो लिखना पड़ेगा। कुछ बच्चे कह रहे हैं मैं दिल से लिखूँगा, ऐसी की तैसी, दिल से रे, ये दिल से रे वाली बात दिमाग में डालना। इंस्टीट्यूट आपके दिल के अंदर नहीं जाना चाहता। वो कह रहा है भाई मुद्दे की बात करो, क्या इसके टेक्निकल वर्ड्स हैं जिनकी वजह से आप ऐसा बोल रहे हो? You are understanding? कुछ दिल से नहीं आंसर दोगे, जो आंसर दोगे एज पर जो स्टैंडर्ड्स कहते हैं उसके हिसाब से करोगे। नंबर दो, अगर वो खर्चा कैपिटल का नहीं हुआ और वो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है तो फिर आप बताएँगे क्योंकि ये तीन कंडीशन पूरी नहीं हुई थी इसलिए वो कैपिटल एक्सपेंडिचर हमारे रेवेन्यू में चला गया। ओके, तो will be doing like this. Okay, चलिए जी, अब मेरे साथ साथ <clears throat> पहली चीज, पहली चीज पढ़ेंगे और वो क्या पढ़ेंगे? <clears throat> वो खर्चा जो इंड्योरिंग बेनिफिट्स जनरेट करे। <clears throat> Enduring benefits का मतलब होता है लॉन्ग टर्म बेनिफिट। सारे बच्चे मुझे बताओ <clears throat> क्या इसके लॉन्ग टर्म बेनिफिट हैं कि नहीं है? मेरे पास कैलकुलेटर है। लॉन्ग टर्म मतलब मेरे केस में आप लॉन्ग टर्म क्या मानोगे हमेशा? अब हम सारे एक चीज को दिमाग में बिठा लेते हैं। बताओ हमारा लॉन्ग टर्म हमेशा कितना होगा? <clears throat> हमारा लॉन्ग टर्म हमेशा कितना होगा? हमारा लॉन्ग टर्म हमेशा वन ईयर होगा। अगर इसके इंड्योरिंग बेनिफिट्स हैं तो मुझे बताओ क्या है कि नहीं है, फटाफट से बताओ। क्या कैलकुलेटर के इंड्योरिंग बेनिफिट्स हैं कि नहीं है? The answer is yes. Enduring मतलब long term, more than one year benefit है। क्या ये कैपिटल एक्सपेंडिचर है कि नहीं है? फटाफट से बताओ। मैंने ये पांच सौ रुपए का कैलकुलेटर खरीदा, क्या ये कैपिटल एक्सपेंडिचर है कि नहीं है? The answer is yes, अभी तक the answer is yes.
लेकिन एक बात और भी है, क्या तीन शर्तों के अलावा आपको यह भी चेक करने हैं जो मैंने स्टेप टू पर आपको बताया हुआ है? <clears throat> क्या स्टेप टू को भी आपने चेक करना है? The answer is yes. आपको देखना है मेटीरियलिटी, क्या ये देखना है? क्या, क्या ये अमाउंट बड़ा, बहुत बड़ा है? क्या ये मटेरियल अमाउंट है? पाँच सौ रुपए का कैलकुलेटर है, हमने ये खरीदा है, क्या ये मटेरियल है? <clears throat> The answer is ये मटेरियल नहीं है। तो क्या इसके एंड्योरिंग बेनिफिट्स हैं? बट स्टेप टू में आकर मुझे पता चला कि ये मटेरियल नहीं है, तो बताइए इसे कहां डाल दिया जाएगा? फटाफट से बताइए कहां डाल दिया जाएगा? ये गया रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में। You are understanding? Sir sir हमें कैसे पता चलेगा ये मटेरियल है कि नहीं है? हमें कैसे पता चलेगा पाँच सौ रुपए बड़ा है कि नहीं है? ये कैसे पता चलेगा? <clears throat> हालांकि मैं इसके ऊपर बाद में लेटर ऑन आऊंगा, बट स्टिल आपने कहा कि भाई इसके बारे में थोड़ा जिक्र करो कि how do we know कि ये मटेरियल है कि नहीं है। अगर मैं इसे <clears throat> किसी कंपनी के कंटेक्स्ट में बोलता हूं, ये कैलकुलेटर किसने खरीदा? रिलायंस इंडस्ट्रीज ने खरीदा। किसने खरीदा? रिलायंस इंडस्ट्रीज ने खरीदा। क्या इसको कैपिटल एक्सपेंडिचर में डालो या रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में डालो, जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के यूजर्स हैं, क्या उनको कोई डिसीजन में फर्क पड़ेगा कि ये कंपनी अच्छी है कि बुरी है? क्या उनको ये डिसीजन होल्ड करूं शेयर के बेच दूं, क्या उनको फर्क पड़ेगा? नहीं फर्क पड़ेगा। ये इतना छोटा अमाउंट है कि यूजर्स को फर्क नहीं पड़ेगा, इसका मतलब ये इमैटेरियल अमाउंट है। लेकिन यही अगर मान लो एक हजार करोड़ का खर्चा होता, क्या ये मटेरियल हो जाता? फटाफट से बताओ, क्या ये मटेरियल हो जाता? The answer is yes. हमारे कंपनीज एक्ट में भी लिखा हुआ है एक लाख रुपए तक तो हम मटेरियल मानते ही नहीं है। कितने मान नहीं मानते? एक लाख रुपए तक तो मटेरियल मानते ही नहीं है। हालांकि आप छोटे छोटे बच्चे हो, दांत तुम्हारे छोटे हैं, अभी तुम्हारे को ये एक लाख की लिमिट के चक्कर में नहीं पड़ना। अभी आपको अपने पास सिंपली क्या देखना है कि हाँ उसके लॉन्ग टर्म बेनिफिट है, पर अगर इमेटेरियल है तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। और अगर मैं आपसे कहूं कि लो भाई मेरे पास एक फोन है, फटाफट से मुझे बताइए क्या इसके एंड्योरिंग बेनिफिट्स हैं, फटाफट से बताओ। <clears throat> Materiality means amounts, क्या इसके एंड्योरिंग बेनिफिट्स हैं? The answer is yes.
क्या ये मटेरियल अमाउंट है मेरे लिए, रिलायंस के लिए नहीं, मेरे लिए मटेरियल अमाउंट है? भाई साहब ये मैं मर ही गया था, अभी गिर रहा था, पानी पिलाओ भाई मेरे को, मैं तो अभी मेरे हाथ से फिसल गया बेटा, मैं तो बस समझ लो, वाह पानी पिलाओ भाई, जान निकली जा रही। बताओ क्या मेरे लिए ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है? The answer is yes. इसका मतलब क्या मेरे लिए अगर ये मैं कहूँ तो इमेटेरियल है? No, it is material, therefore it will be capitalised. This is my capital expenditure. Okay, तो क्या आपको दो स्टेप समझ में आ गए? स्टेप वन में कितनी शर्तें हैं फटाफट से बताओ। <clears throat> स्टेप वन में कितनी शर्तें हैं? <clears throat> तीन। तीन में से कितनी पार करनी पड़ेगी फटाफट से बताओ। तीन में से कितनी पार करनी पड़ेगी? आप तीनों पार कर लो, कोई एक पार कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी एक कम से कम पार कर लो। तथा स्टेप टू का फिल्टर लगाओ। स्टेप टू का क्या लगाओ? फिल्टर लगाओ, यानी कि चेक करो, उसे ठोक बजाकर चेक करो कि मेरे पास कुछ गलती तो नहीं हो गई। इसका मतलब क्या हमें उस चीज को लाने के बाद भी एक बार डिब्बा अनपैक करते वक्त चेक कर लेना चाहिए कि सब कुछ ठीक ठाक है कि नहीं है। तुम बाजार से कुछ लाए हो, चेक कर लो भाई सब कुछ ठीक ठाक है कि नहीं है। तो स्टेप टू में हम उसको ठोक बजाकर देखते हैं सब कुछ ठीक है कि नहीं है। तो तीन शर्तें हैं और साथ में कुछ इंडिकेटर हैं। अगर मान लो कोई इंडिकेटर से दिक्कत नहीं है, बल्ले बल्ले, शर्त भी पूरी हो रखी है, बल्ले बल्ले, तो खर्चा है रेवेन्यू कैपिटल एक्सपेंडिचर, वरना खर्चा कहां गया? <clears throat> वरना खर्चा कहां गया? वो गया हमारे रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में। एक बच्चे ने कहा सर क्या स्टेप टू की सारी ऑप्शन देखनी है? नहीं, स्टेप टू में ना इंडिकेटर दिए गए हैं, इन इन जगहों पर ठोक बजाकर देख ले सब ठीक ठाक है कि नहीं है। ओके, इसका मतलब किसी चीज को भी हम चेक करने के लिए मैंने आपको इशारे दे रखे हैं कि भाई साहब पैकिंग देख लो, एक्सपायरी देख लो, कुछ सामान के अंदर कोई चीज छूट तो नहीं गई, ये देख लो। ओके, तो इसका मतलब हाँ ये सारे इंडिकेटर देखने, कहीं से भी कोई दिक्कत आ जाएगी तो हम बोल देंगे कि रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। Okay, this is the way we do it. Anyway, तो हम वापस आते हैं और अपने पास अपने टॉपिक के अंदर आगे चलते चले जाते हैं। तो तीन शर्तों में पहली शर्त कौन सी है? पहली शर्त है कि उस खर्चे के क्या है, इंड्योरिंग बेनिफिट्स हैं, उसके लॉन्ग टर्म इंड्योरिंग बेनिफिट्स हैं। <clears throat> अब इसमें आ गया कि सर कोई एग्जांपल दो जिसके लॉन्ग टर्म इंड्योरिंग बेनिफिट्स हैं। <clears throat> वो है हमारे पास एक्विजिशन, यानी हमने खरीदा, क्या खरीदा? Tangible and intangible assets for first time. हमने जब कोई एसेट पहली बार खरीदा, <clears throat> कोई टेंजिबल या इनटेंजिबल एसेट्स हमने पहली बार खरीदा, इसके ऊपर होने वाले सभी खर्चे जो डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल हैं, क्या ये वर्ड इंपॉर्टेंट है? सभी खर्चे उस एसेट को जब आप पहली बार लेते हैं, उस पर जो भी डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल हैं, वो सारे कैपिटल एक्सपेंडिचर हैं। इसका मतलब एंड्योरिंग बेनिफिट का क्या मतलब हुआ? जब आप कोई एसेट लेते हैं, कौन सा एसेट लेते हैं? चाहे टेंजिबल लेते हैं, चाहे इनटेंजिबल लेते हैं, कब लेते हैं? फॉर द फ़र्स्ट टाइम लेते हैं। क्या मैंने ये लिखा नया या मैंने कहा फॉर द फ़र्स्ट टाइम? मैंने नया नहीं बोला, मैंने फ़र्स्ट टाइम <clears throat> कोई एसेट को अक्वायर किया, पहली बार मैंने अपने पास अक्वायर किया, सेकंड हैंड अक्वायर किया, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अच्छा सर, मेरे पास पहले भी एक कार थी, एक और भी कार खरीदी तो वो भी फ़र्स्ट टाइम अक्वायर हो गई। First time does not mean कि कार पहली होनी चाहिए, मैं ये नहीं बोल रहा। जब उस एसेट को आप अक्वायर कर रहे हैं फ़र्स्ट टाइम, अच्छा ऑलरेडी अक्वायर्ड कार है, उसमें कोई चीज होती है तो उसको हम किसी और कंडीशन में चेक करते हैं। जब भी पहली बार आप कोई एसेट को अक्वायर करते हैं, पहली बार, वो टेंजिबल हो या वो इनटेंजिबल हो, वो दोनों की बात कर रहा हूँ, उस पर सभी खर्चे, कौन से वाले खर्चे फटाफट से बताओ। क्या मैंने कहा सभी खर्चे? कौन से वाले खर्चे? सभी खर्चे जो डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल हैं। क्या आपको कंफ्यूजन नहीं हो गई कि साहब ये क्या मतलब हुआ? <clears throat> मैंने कल साइकिल खरीदी है, <clears throat> कल मैंने साइकिल खरीदी है, मैंने कहा भाई अब <clears throat> पेट्रोल इतना महँगा है, मैं एक कल साइकिल खरीद ली है, सेकंड हैंड साइकिल खरीदी है। साइकिल खरीदते ही मैं सबसे पहले बताओ कहाँ गया? <clears throat> हाँ, बच्चा कह रहा है कौन सी कंपनी की है, मैंने खरीदी है एटलस की साइकिल। <clears throat> ठीक है, तो सारे बच्चे पूछो, बोलो शर्मा जी तुम साइकिल खरीद के कहाँ गए, सबसे पहली बार कहाँ गए? मैं कहा मंदिर गया। मंदिर जाएँगे पहले, सबसे पहले साइकिल को माथा टिकाएँगे कि भाई साइकिल की भी रक्षा भगवान करना, मेरी भी रक्षा करना, जो इसके नीचे ना आ जाए उनकी भी रक्षा करना, सारों की रक्षा करना। उसके लिए हम जाकर क्या करेंगे? शांति पाठ करेंगे पहले। <clears throat> क्या ये डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल एक्सपेंडिचर है? डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल ऑन साइकिल, फटाफट से बताओ <clears throat> क्या ये डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल है? तो शिवम ने कहा हाँ ये डायरेक्टली है, लेकिन ऋषभ ने कहा नहीं, मयंक ने कहा हाँ। अच्छा मैं बताता हूं, मेरे पास यहाँ पर ना यूट्यूब से भी बच्चे जुड़े हुए हैं, यूट्यूब से भी आंसर आते हैं। और मेरे पास जो बच्चे ऑलरेडी बैठे हैं क्लासेस के अंदर, सेंटर्स पर बैठे हैं या घर पर बैठे हैं या मोबाइल ऐप पर देख रहे हैं, उनमें क्या है, हमारा ना टाइम गैप जीरो है। मैं इधर बोलता हूं और उधर वो सुनते हैं, उधर वो लिखते हैं और उधर मैं आप, उनका जवाब देता हूं, तो टाइम गैप जीरो है। बट जो बच्चे यूट्यूब पर देख रहे हैं वहां पर टाइम गैप अराउंड थर्टी सेकेंड्स का है। तो इसका मतलब आपकी क्वेरी मेरे पास जब तक आती है ना तो तीस सेकंड हो चुके होते हैं, मैं कहां का कहां पहुंच जाता हूं। तो इस कारण से थोड़ी प्रॉब्लम है। <clears throat> ओके, तो यूट्यूब वाले बच्चों की मैं क्वेरीज कई बार बीच में नहीं ले पाता, उसके लिए क्षमा क्षमा चाहता हूं। और जो मेरे पास बाकी बच्चे हैं वो फटाफट से बात करते हैं। हाँ, तो दिव्यांशी, <clears throat> क्या पूजा पर दिए गए पैसे पंडित जी को वो कैपिटल एक्सपेंडिचर है कि नहीं है? तो मैंने कहा हमने एक नया एसेट खरीदा था, फर्स्ट टाइम खरीदा था, उस पर डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल अगर खर्चा कुछ किया है तो हम उसे इंड्यूरिंग बेनिफिट बोलेंगे और हम उसे कैपिटलाइज कर देंगे। क्या पूजा का खर्चा उस एसेट के लिए माना जाएगा? The answer is no, वो डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल नहीं है। तो आप सारे मुझसे रिक्वेस्ट करो कि sir what do you mean by directly attributable, just ask me कि इसका क्या मतलब है, डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल का क्या मतलब है। डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल का मतलब है उस खर्चे के बिना वो एसेट रेडी फॉर यूज नहीं है। ओ my God, अगर वो खर्चा नहीं होगा तो एसेट यूज में नहीं आ सकता। इसका मतलब अगर उसका इस्तेमाल करना है, अगर आपने उसका इस्तेमाल करना है तो आपको वो खर्चा करना पड़ेगा। चलिए मैं आपको एक और एग्जांपल देता हूं, ध्यान से मुझे बताना, ठीक है। डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल का क्या मतलब हुआ, फिर से एक बार रिवाइज करा दो। डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल का क्या मतलब हुआ? डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल का मतलब हुआ जो उस एसेट को रेडी फॉर यूज करता है, रेडी फॉर यूज करता है, वो खर्चा नहीं होगा तो रेडी फॉर यूज नहीं होगा। रेडी फॉर यूज क्या है भाई, हमके हमने अगर उस एसेट का इस्तेमाल करना है तो रेडी होगा तभी तो इस्तेमाल करना है, तो रेडी फॉर यूज के लिए वो खर्चा है। जैसे कि मुझे ये बताओ, <clears throat> क्या आपको मालूम है जब आप नई कार खरीदते हैं, बिल्कुल ब्रांड न्यू कार खरीदते हैं, वो सड़क पर नहीं आ सकती जब तक उसका इंश्योरेंस ना कराया जाए। क्या ये बात आपको मालूम है?
हमारे देश में एक कानून है जिसका नाम है मोटर व्हीकल्स एक्ट 1988, जो कहता है कि सड़क पर गाड़ी उतरने से पहले उसका इंश्योरेंस हो जाना चाहिए। अब आप गए कार खरीदने के लिए, निखिल, निखिल गए कार खरीदने के लिए, तो बताओ निखिल, तुम शोरूम से तुम्हें चाबी मिल गई, तुम गाड़ी को स्टार्ट करने के लिए बाहर जाने लगे तो गार्ड ने रोक दिया, उसने कहा इंश्योरेंस के कागज दिखाओ इसके। तुमने कहा इंश्योरेंस करा लेंगे, बस घर जाते ही मैं करा लूँगा ऑनलाइन। क्या आपको वो अलाउ कर देगा ब-, ग-, शोरूम से बाहर निकलने के लिए? फटाफट से बताओ। <clears throat> वो नहीं करेगा। क्या इंश्योरेंस का खर्चा करने के बाद ही वो एसेट रेडी फॉर यूज होगा? फटाफट से बताओ। The answer is yes. तो ये इंश्योरेंस का खर्चा क्या है? डीएसी, डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल कॉस्ट। क्या बोलते हैं इसको? Directly attributable cost. अच्छा, अगर मान लो ये देश में कानून बन जाता कि सड़क पर गाड़ी आने से पहले आपको मंदिर के पंत पुजारी के पास जाके पहले हवन करवाना ही पड़ेगा, मान लो ये कानून बन जाता, वरना आप गाड़ी सड़क पर ला ही नहीं सकते, तो मुझे बताओ क्या ये भी डीएसी हो जाती? क्या ये भी डीएसी हो जाती? The answer is yes. अच्छा, मैं आपको बोल रहा हूं इंश्योरेंस में एक बड़ी मजे की बात है। अब सारे बच्चे मुझे बताना, आप जब चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं, ये बताओ मैंने इंश्योरेंस करवाया था क्योंकि उसके बिना गाड़ी सड़क पर नहीं आ सकती। अब गाड़ी सड़क पे आ गई, एक साल बीत गया, इंश्योरेंस खत्म हो गया, अब मैंने इंश्योरेंस को रिन्यू नहीं कराया, पर गाड़ी सड़क पर दौड़ रही है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। क्या रेडी फॉर यूज हो चुकी है, गाड़ी सड़क पर चल रही है, मैंने इंश्योरेंस दोबारा नहीं कराया, क्या ये वाला इंश्योरेंस जो दोबारा है, दोबारा जब भी कराएँगे ये कैपिटलाइज होगा? फटाफट से बताओ, क्या ये डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल है? ये नहीं है। To make it more simple, मैं और सिंपल एग्जांपल देता हूँ। जब गाड़ी शोरूम से लेके निकलनी थी तो उसमें कम से कम 10 लीटर तेल होना चाहिए, तभी गाड़ी शोरूम से बाहर निकल पाएगी, वरना तेल के बिना तो गाड़ी धक्का मारना पड़ेगा। क्या रेडी फॉर यूज के लिए जरूरी है 10 लीटर पेट्रोल या 5 लीटर पेट्रोल डालना? तो मैंने कार खरीदी और कार खरीदते ही मैंने उसके अंदर शोरूम से ही 5 लीटर तेल डलवा लिया। मैंने कहा भाई तेल डालेंगे तो चलेगी, वरना धक्का मारना पड़ेगा। क्या ये रेडी फॉर यूज के लिए जरूरी था 5 लीटर तेल? फटाफट से बताओ, क्या ये रेडी फॉर यूज के लिए जरूरी था? The answer is yes. क्या ये इसका एंड्योरिंग बेनिफिट है? The answer is yes, क्योंकि उस कार का ये डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल एक्सपेंडिचर है, देयरफॉर ये भी कैपिटलाइज होगा।
अब थोड़ा सा आगे गए, पाँच लीटर तेल खत्म हो गया, मैंने किसी पेट्रोल पंप से बीस लीटर तेल और डलवा लिया, क्या ये कैपिटलाइज होगा? ये डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल नहीं है। क्या आपको मेरी बात समझ में आती है? डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल का मतलब होता है उस एसेट को रेडी फॉर यूज तक की स्टेज में लाने के खर्चे। हाँ, हर्ष कह रहा है मैं बीस रुपए का तेल डलवा के बाकी पेट्रोल पंप से डलवा लूँ, हाँ तो कोई दिक्कत नहीं है, मैंने कब कहा। बाकी वैसे आपको बता दूँ हर्ष, जब आप गाड़ी शोरूम से लेते हैं ना तो वो शोरूम वाला दो चार पाँच लीटर पहले डाल के देता है, वो उसने ऑलरेडी आपसे पहले ही कॉस्ट ले रखी होती है उसके अंदर, ठीक है ना। हाँ, तारन तरंग कह रहे हैं आपके पास कौन सी कार है, मैंने कहा ना मेरे पास साइकिल है, ओके। <clears throat> आ, लेकिन सिम लेने के बाद रिचार्ज करना, <clears throat> हाँ अक्षय, हालाँकि सिम वाले केस में जब आप फोन लेते हैं तो सिम लेना जरूरी नहीं है। मैं अपने पास कह सकता हूँ कि मैंने फोन लिया ही किसके लिए है, वाईफाई पर वीडियोग्राफी करने के लिए, तो you can't say कि वो रेडी फॉर यूज नहीं है, वो रेडी फॉर यूज है, तो इसका मतलब सिम का बात यहाँ पर नहीं आएगी। <clears throat> अच्छा, अब एक बच्चे ने कहा इंस्टॉलेशन का खर्चा, फटाफट से बताओ, आपने कोई <clears throat> कंप्यूटर लिया और कंप्यूटर को इंस्टॉल कर रहे हैं, क्या ये रेडी फॉर यूज करने के लिए जरूरी है? फटाफट से बताओ। The answer is yes. आप जब तक इंस्टॉल नहीं करेंगे तब तक गाड़ी बनेगी नहीं, इसको मतलब कंप्यूटर चलेगा नहीं। इसका मतलब क्या इंस्टॉलेशन के खर्चे डीएससी है? क्या इंस्टॉलेशन के खर्चे डीएससी है? The answer is yes, वो सब डीएससी है। तो अब मैं अपनी बात का क्रक्स निकालता हूँ, ठीक है। अब मैं अपनी बात को समराइज करता हूँ। इंड्योरिंग बेनिफिट वाले में आपने क्या करना है, अपने दिमाग में डाल दो। इंड्योरिंग बेनिफिट का मतलब है आपने कोई एसेट खरीदा, एसेट कौन सा होना चाहिए, टेंजिबल के इंटेंजिबल के, कोई भी, फटाफट से बताओ। इंड्योरिंग बेनिफिट का क्या मतलब हो गया, आपने कोई एसेट खरीदा, चाहे वो टेंजिबल है चाहे वो इंटेंजिबल है। कब खरीदा? First time. फर्स्ट टाइम का मतलब हो गया खरीदा, अक्वायर किया। अगर कोई मेरे पास ऑलरेडी कार है उस पर कोई खर्चा किया तो इस कॉन्सेप्ट में कवर नहीं होगा। मैंने कोई एसेट खरीदा, सबसे पहला पॉइंट तो दिमाग में ये डाल दो। अब उस एसेट को खरीदने का खर्चा जो है, जो खरीदने का खर्चा है वो कैपिटलाइज होगा, तथा उस एसेट के ऊपर जो डीएससी है वो कैपिटलाइज होगा। बस दो बातें बोली। क्या रिया आपको मेरी बात समझ में आई? आपने कोई एसेट खरीदा, चाहे सेकंड हैंड चाहे नया, वो जितना खर्चा तुमने खरीदने में कर दिया वो कैपिटलाइज होगा, तथा डीएससी का खर्चा कैपिटलाइज होगा। डीएससी का मतलब क्या हो गया, उस एसेट को रेडी करने का खर्चा। अच्छा, अब इसके ऊपर इंस्टीट्यूट ने बड़े सारे सवाल पूछे हुए हैं आपसे।
वो कह रहा है हम अपने पास एक बिल्डिंग बना रहे हैं, तो फटाफट से बताओ बिल्डिंग बना रहे हैं, क्या ये खर्चा एसेट का है? The answer is yes. Capitalise होगा? The answer is yes. कह रहा है उसके लिए ना टेम्परेरी हट बनाई हमने, टेम्परेरी हट बनाई, जिसे जब एसेट रेडी फॉर यूज हो जाएगा तोड़ भी दिया जाएगा। क्या वो हट का खर्चा कैपिटलाइज होगा? फटाफट से बताओ, आपको आपके हिसाब से बताता हूं। <clears throat> आपने मकान बनाया, बना रहे हैं और मकान बनाने के लिए आपने एक लेबर के लिए वहां झुग्गी डाल दी, जो मकान में मकान बन रहा वहीं रहेगी। क्या आपने देखे हैं ऐसे मकान बनते हुए तो वहीं पर एक चौकीदार होता है, चौकीदार के लिए एक छोटी सी झुग्गी डाल दी जाती है। नहीं देखा तो गली में जाकर घूमना। तो जहां भी मकान बन रहा होगा, खासतौर पे नया नया बनना शुरू हुआ होगा, तो वहां एक झुग्गी डाल दी जाएगी, क्योंकि मकान तो अभी बहुत शुरू शुरू में बना है, तो झुग्गी डाल दी जाएगी कच्ची, जिसमें एक गार्ड बैठा होगा या कोई चौकीदार बैठा होगा। अच्छा, जैसे ही मकान थोड़ी सी शक्ल ले लेगा वो झुग्गी तोड़ दी जाएगी, क्या आपको मालूम है? फिर वो चौकीदार उस मकान के अंदर ही रह लेगा, जो बन रहा है मकान उसी में वो रह लेगा, अपने फैमिली को भी रख लेगा। ओके, क्या वो जो झुग्गी बनाई है, क्या वो खर्चा डीएसी है? फटाफट से बताओ, क्या वो खर्चा डीएसी है? <clears throat> माही कह रहे हैं ये डीएसी नहीं है। अगर मकान बनाना है तो झुग्गी तो बनानी पड़ेगी, क्योंकि आपको अल्टीमेटली झुग्गी बनाओगे तो चौकीदार को रहोगे, वरना चौकीदार रहेगा नहीं, चौकीदार रहेगा नहीं तो मकान बनेगा नहीं, खुद तो आप खड़े हो नहीं सकते। क्या ये डीएसी है? The answer is yes, ये भी डीएसी है। इसका मतलब जो टेम्परेरी शेड या टेम्परेरी हट बनाई जाती है, जिनको तोड़ भी दिया जाएगा before building has been completed, क्या वो आपके लिए फर्स्ट कंडीशन पूरी कर जाती है? The answer is yes, because they are incurred. अगर एग्जाम में क्वेश्चन आए तो क्या लिखोगे? They are incurred for, किस लिए खर्च किया गया है? For acquisition of asset which is enduring benefit and the expenditure is directly attributable cost, hence we should capitalize it. इसलिए उसे कैपिटलाइज होगा। तो आपको अपने पास इसके ऊपर इंस्टीट्यूट ने ना कई <clears throat> questions दिए भी हैं। अब देखिए, अब मैं आपसे अपने पास उनके एग्जाम्पल्स डिस्कस कर रहा हूं। इतने सारे एग्जाम्पल्स हैं। अब सारे के सारे बच्चे ये सब के सब कैपिटलाइज होने वाले हैं। ये सब के सब कौन से हैं जिन्हें कैपिटलाइज कर दिया जाएगा। <clears throat> कौन कौन से खर्चे हैं?
पूछते जाना अगर दिक्कत हो। इंस्टॉलेशन के खर्चे क्या ये कैपिटलाइज होंगे? फटाफट से बताओ। The answer is yes. <clears throat> क्योंकि सर मकान बनाने में बिल्कुल ठीक कहा था आपने। <clears throat> Wages, क्या मकान बनाते हुए जो वेजेस आपने दिए हैं क्या वो कैपिटलाइज होंगे? क्या मकान बनाते वक्त वेजेस जो आपने दिए हैं वो कैपिटलाइज होंगे? The answer is yes. <clears throat> क्या मकान बनाने के लिए मकान जो बन रहा है उस वक्त का इंश्योरेंस या कार जो पहली बार लेते हो तो पहला इंश्योरेंस, क्या ये कैपिटलाइज होगा? The answer is yes. क्या दूसरा वाला इंश्योरेंस कैपिटलाइज होगा? मकान बन के रेडी हो गया, अब आपने फिर से उसका अगले साल इंश्योरेंस करवा लिया, क्या अब रेडी हो चुका, आप इस्तेमाल कर रहे हैं, अब इंश्योरेंस कैपिटलाइज होगा? अब नहीं होगा। तो ये कौन सा वाला इंश्योरेंस है? जो आप पहला इंश्योरेंस कराते हैं ये वो वाला इंश्योरेंस है, बाकी दूसरा वाला नहीं है। कंसल्टेंट, क्या एसेट को खरीदने के लिए हमें कई बार किसी कंसल्टेंट की राय लेनी पड़ती है? The answer is yes. जैसे मैं आपसे राय लेता हूं, मैंने कहा बेटा मुझे एक इतना ही बड़ा टीवी खरीदना है, थोड़ा आप राय दे देंगे कौन सा खरीदूं मैं जरा, <clears throat> आप बताइए। अच्छा, आ, अनन्या कह रहे हैं सर वेजेस कॉन्टिन्यूअस रहेगी, तो अनन्या अगर कॉन्टिन्यूअस वेजेस है तो यहां नहीं आएगा। तो पहली बात तो अनन्या आप केवल अकेला इंश्योरेंस नहीं देख रहे, अकेला वेजेस नहीं देख रहे। मैंने बोला है ये वो इंश्योरेंस और वो वेजेस हैं जो किसी एसेट की एक्विजिशन पर आप खर्च कर रहे हैं। ओके, इसका मतलब आप दोनों बातों को जोड़ के पढ़ रहे हैं। अगर आपने कहा सर वैसे ही वेजेस हैं या वैसे ही इंश्योरेंस है तो फिर तो कोई एसेट ही नहीं था, तो ये कंडीशन वन फेल हो जाएगी। फिर आपको दूसरी कंडीशन, थर्ड कंडीशन देखकर फिर आपको बताना पड़ेगा। ओके, हाँ, शोएब खान ने भी यही बोला है कि सर वेजेस खाली लिखा हो तो ट्वेल्थ में उसे रेवेन्यू बोला था, खाली लिखा हो ना, मैंने खाली नहीं लिखा, मैंने इतनी बड़ी कथा लिखी कि आप टेंजिबल और इनटेंजिबल एसेट को जब अक्वायर करते हैं फॉर the first time तो उस एसेट को रेडी फॉर यूज करने के लिए किए गए सारे खर्चे उसका पार्ट माने गए। ओके, <clears throat> अगर इंश्योरेंस करवाना लॉ होता है तो हर बार फर्स्ट बार के बाद वाला भी डीएससी होता नहीं। प्रयागराज, पहला इंश्योरेंस जो आप कराते हैं वहां तक तो आपको गाड़ी यूज ही नहीं कर सकते, लेकिन एक बार आपने यूज कर दी तो रेडी फॉर यूज तो हो गई, अब वो इंश्योरेंस उसे रेडी फॉर यूज तो कर नहीं सकता, देयरफॉर बाद वाले इंश्योरेंस पी एंड एल में चले जाते हैं। ओके, <clears throat> वापिस आइए और मेरे साथ साथ इधर देखेंगे। एक जिनका फोन करके बोलना क्लास चल रही है, इन्हें बता दो जरा, बोलो क्लास है।
<clears throat> अच्छा, तो मैंने आपसे पूछा मैं कौन सा टेलीविजन खरीदूं, फटाफट से मुझे बताओ <clears throat> मैं कौन सा टेलीविजन खरीदूं, आप थोड़ा बता दो। <clears throat> तो बालकिशन ने कहा सर आप प्लाज्मा टीवी खरीदो, सोनी खरीदो, पैनासोनिक खरीदो। आप सबको पूरी नॉलेज थी, आप सबने मुझे बताया। मैंने कहा अच्छा ठीक है, मैं टीवी खरीदने जा रहा हूं। अब मैं खरीदने जा रहा हूं प्लाज्मा टीवी। बच्चा कह रहा है मैंने आपको बताया था प्लाज्मा टीवी, मेरी <clears throat> कंसल्टेंट की सैलरी दो, सैलरी या कोई फीस या कोई चार्जेस। क्या आपको मालूम है मकान बनाने के लिए भी कंसल्टेंट रखने पड़ते हैं, जैसे आर्किटेक्ट, जैसे इंटीरियर डिजाइनर। शाहरुख खान की पत्नी बताओ कौन है? <clears throat> शाहरुख खान की पत्नी जो है वो कौन है? ये मत कहना गौरी खान है, ये बताना कि शाहरुख, देखो अभी भी कह रहे हैं गौरी खान है। शाहरुख खान की पत्नी जो है <clears throat> वो इंटीरियर डिजाइनर है, ओके, वो कंसल्टेंसी देती है जो बड़े-बड़े मकान बना रहे हैं। कल परसों थोड़े दिन पहले शाहरुख खान का इंटरव्यू आया था, आपने पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था? <clears throat> शाहरुख खान का इंटरव्यू आया था, उसने कहा <clears throat> कि जब उसने पहली बार मकान खरीदा मन्नत, तो कह रहा उसके पास तो जितने भी पैसे थे वो सारे के सारे खर्च हो गए। वो स्टोरी सुना रहा था, कह रहा जी जितने भी पैसे थे वो मकान खरीदने में खर्च हो गए। और फिर वो कहता है कि अब <clears throat> उन्होंने कोई कंसल्टेंट बुलाया, इंटीरियर डिजाइनर बुलाया शाहरुख खान जी ने। उन्होंने कहा आओ जरा <clears throat> बताओ कि मकान को डिजाइन करना है। उसने इतना खर्चा बताया कि शाहरुख खान को लगा भाई मेरे बस का तो है ही नहीं है। तो उसने अपनी पत्नी से क्या कहा कि सुन, पत्नी ने कहा सुना, उसने कहा क्या तू बन जाएगी इंटीरियर डेकोरेटर मेरे लिए? उसकी पत्नी ने कहा चलो कोई बात नहीं। उसने भी कोई किताबें किताबें पढ़ी होंगी, कुछ रट्टा वट्टा लगाया होगा, और उसने क्या कर लिया, इंटीरियर डिजाइनर बनकर सबसे पहले उसने अपना ही मकान डिजाइन किया और अब वो औरों के भी डिजाइन करती है। तो मुझे ये बताइए, क्या ये कंसल्टेंट के जो चार्जेस होते हैं, क्या ये भी अगर किसी एसेट के लिए है, क्या ये जरूरी वर्ड है कि अगर किसी एसेट के लिए है तो क्या ये कैपिटलाइज होंगे? The answer is yes. अच्छा, अगर मैं वैसे ही आपसे बोल दूं कि मैंने कंसल्टेंट को पैसे दिए और ये ना बताऊं कि किसी एसेट के खरीदने के लिए है, तो बताओ फिर कहां जाएगा? फटाफट से बताओ फिर ये कहां जाएगा? फिर एटलीस्ट पहली कंडीशन फेल हो गई, अगर बाकी भी कंडीशन फेल हो गई जो कि हो जाएंगी, तो वो कहां चला जाएगा? वो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में चला जाएगा।
<clears throat> अच्छा अच्छा एक बच्चे ने यूट्यूब पर पूछा है कि सर हमने एक सेकंड हैंड कार खरीदी है और उस पर रिपेयर करवाई है, क्या ये डीएसी है? तो बच्चे का नाम है स्कूल, नाम बड़ा अजीब है स्कूल। <clears throat> देखो स्कूल, तुमने कोई सेकंड हैंड कार खरीदी है, जब तुमने पहली बार खरीदी है तो तुम्हारे लिए रेडी फॉर यूज नहीं है। ये मत कहना पिछला आदमी तो यूज कर ही रहा था, तुम्हारे लिए रेडी फॉर यूज नहीं है। तो तुमने अपना एक बेंचमार्क बना लिया कि मुझे यूज करना है यहाँ से आगे। तो जब आप उसको खरीदते हो, उस पर जो भी खर्चा करते हो, जो आपने उसको अपने पास रेडी फॉर यूज करने के लिए कर दिया, वो सारा का सारा डीएसी है। क्या स्कूल आपको मेरी बात समझ में आई? जब आप कोई सेकेंड हैंड कार खरीदते हो और आपने कहा चलो इसको पेंट करवा दें, पॉलिश करवा दें, चमका दें, क्या वो सारे के सारे खर्चे क्योंकि आप अपने लिए रेडी फॉर यूज कर रहे हो, वो सारे के सारे डीएसी हैं। ठीक है, इसका अंदर डीएसी का मतलब ये नहीं है कि बिल्कुल ब्रांड नहीं होना चाहिए, आप अपने लिए रेडी फॉर यूज करने में भी जो खर्चे कर देंगे वो भी इसके अंदर आ जाएँगे। ओके, <clears throat> आ, बिल्कुल ब्रोकरेज अगर हमने दी है किसी कंसल्टेंट को, एक बच्चे ने पूछा अभिनव ने, कह रहा मैंने कोई एसेट खरीदा और मैंने ब्रोकर को ब्रोकरेज दी है, तो क्या वो भी इसमें डीएसी है? The answer is yes, बिना ब्रोकरेज के आप एसेट खरीद नहीं सकते थे, तो इसका अंदर रेडी फॉर यूज हो ही नहीं सकता था। वॉर्न आउट एसेट के पार्ट पर भी अभी इसके ऊपर हर्ष मैंने आना है, वॉर्न आउट पार्ट के ऊपर भी, ठीक है। <clears throat> Shubham कह रहा है कि आप चार घंटे पढ़ाएँगे। शुभम अभी क्या टाइम हुआ? हमने क्लास स्टार्ट की थी मेरे कल सवा घंटा, एक घंटा हो गया, <clears throat> पौने दस पौने ग्यारह, अभी तो सवा सवा घंटा हुआ, इसमें कौन सा ज्यादा टाइम हो गया। अच्छा अभी आप छोटे छोटे बच्चे हैं तो इसलिए सवा घंटे में ही थक जाते हैं। सीए फाइनल में तीन घंटे बाद बच्चा पूछता है ब्रेक मिलेगा क्या, कितनी देर बाद पूछता है सीए फाइनल में तीन घंटे बाद ये पूछता है आज ब्रेक मिलेगा क्या, ठीक है। तो आप समझ लीजिए कि अभी आप छोटे बच्चे हैं, अभी तो मैंने क्या बोला, मैंने इनको बोला, मैंने कहा ऐसा करते हैं सुबह क्लास लगा देते हैं साढ़े छह बजे। वैसे आपसे पूछ रहा हूँ मैं, क्या मैं बाद वाली फाउंडेशन की क्लासेस सुबह साढ़े छह बजे लगा दूँ? मेरी टीम ने मुझे मना कर दिया, कह रहा साढ़े छह बजे फाउंडेशन के बच्चों को साढ़े छह बजे कैसे उठा दोगे, ये तो उठेंगे ही नहीं। <clears throat> मैंने फिर भी पूछ लिया आपसे, <clears throat> लेकिन बहुत सारे बच्चे हाँ कह भी रहे हैं, बहुत सारे बच्चे ना भी कह रहे हैं। चलो कोई बात नहीं, तो जो भी टाइम होगा मैं आपको बता बता दिया करूँगा, ठीक है। बट एनीवे अभी तो आज तो हमने फिर उसी टाइम पर शेड्यूल पे क्लास स्टार्ट की है। बट वैसे मेरा मन जो होता ना, लगता है यार पौने दस बजे तो दिन तो आधा खत्म हो गया, सुबह सुबह करनी चाहिए। <clears throat> एनीवे, वापस बताइए, <clears throat> मान लीजिए आप एसेट खरीदने के लिए अमेरिका गए और आपने वहाँ जाने पर कुछ खर्चा कर दिया, फटाफट से बताओ क्या ये इंपॉर्टेंट है? <clears throat> सेकेंड हैंड व्हीकल में रिपेयर के बाद भी रेडी फॉर यूज के लिए नहीं हुआ। मैं अभी ना सेकेंड हैंड कार के ऊपर आऊँगा, तो जो बच्चे सेकेंड हैंड कार के ऊपर क्वेरी भेज रहे हैं अभी थोड़ी देर में लौट कर आऊँगा, ठीक है। <clears throat> हाँ तारक, चेक तो स्टेप टू भी हमेशा करेंगे। तो मैंने कहा अगर मान लीजिए आप अमेरिका गए हैं एसेट को ढूँढने के लिए और खरीदने के लिए, <clears throat> तो हम अपने पास उसे क्या कैपिटलाइज करेंगे? द आंसर इज यस, हम उसे कैपिटलाइज करेंगे अपने पास। जिन टैक्सेस का क्रेडिट नहीं मिलता वो टैक्सेस भी। अब आप पहले तो ये कहेंगे साहब कौन से टैक्सेस होते हैं? बड़े सारे टैक्सेस होते हैं, इनकम टैक्स भी होता है और जीएसटी भी होता है। ये दो सुप्रसिद्ध टैक्स हैं। क्या आपको मालूम है अगर मान लीजिए <clears throat> मुझ पर कोई टैक्स लगता है तो क्या मैं आपसे रिकवरी कर सकता हूँ? मुझ पर कोई टैक्स लगता है तो क्या मैं आपसे रिकवरी कर सकता हूँ? जीएसटी के केस में सरकार मुझसे कहती है कि जब भी तुम फाउंडेशन के बच्चों से फीस लोगे तो आप हमको उनकी फीस में से कुछ हिस्सा टैक्स का जमा करा देना। तो इसका मतलब हमने अपने पास क्या कर दिया, हमने उसका ऊपर टैक्स जमा करवा दिया। तो पहले तो समझ लो, जैसे मुझ पर इनकम टैक्स लगता है वैसे ही हमारी जो डील हुई है उस पर भी जीएसटी लगता है। अब मेरा आपसे सवाल है, <clears throat> हम अपना कार खरीदने जाते हैं तो आप बताइए जब आप कार खरीदोगे तो क्या जीएसटी तब भी लगेगा? फटाफट से बताइए। जब कार खरीदोगे तो क्या आपको जीएसटी लगेगा? धड़ाधड़ आंसर आ रहे हैं, मैं उनका नाम भी नहीं ले सकता। The answer is yes, GST लगेगा। क्या आप उस टैक्स को सरकार से वापस ले सकते हो? क्या आप उस टैक्स को सरकार से वापस ले सकते हो? The answer is no, but in few cases it may be yes. In few cases it may be yes. Sir, sir आप बताओ जैसे कि कैसे, <clears throat> जैसे मैं अपनी बात कर रहा हूँ, अब आपकी बात नहीं कर रहा हूँ, मैं अपनी बात कर रहा हूँ। हमारी कंपनी ने कार खरीदी और जीएसटी पे किया, तो मोदी जी कहते हैं कि शर्मा जी आपको जीएसटी की रियायत दे देते हैं, मेरे को क्यों रियायत दे देते हैं? <clears throat> वो कहते हैं चलो ठीक है, आप अल्टीमेटली बच्चों से टैक्स लेकर के हमें दिलवाते हो, इसलिए हम आपको ये टैक्स छोड़ देते हैं।
या वो कहते हैं आपने इसका इस्तेमाल अपने बिजनेस के लिए करना है, इसका मतलब ये टैक्स आप अल्टीमेटली बिजनेस करोगे तो वहां से टैक्स लाकर मोदी जी को दोगे, तो उन्होंने हमारे को एक रिलैक्सेशन दे दी। वैसे ये बताओ, आप जब कार खरीदते हैं तो आप तो बिजनेस नहीं कर रहे थे, आप तो कंज्यूमर हैं, तो इसलिए मोदी जी को आप टैक्स दे देते हैं। लेकिन जो बिजनेस कर रहा है वो उसका क्रेडिट ले लेता है, not always but in few cases. अब ये मत बोलना कि सर किस किस का क्रेडिट मिलता है और किस किस का नहीं मिलता, इसकी चर्चा कब होनी है? इसकी इंटरमीडिएट में जाके चर्चा होनी है, उससे पहले चर्चा नहीं होनी है। वैसे आपने इसका नाम सुना हुआ होगा, <clears throat> इनपुट टैक्स क्रेडिट आईटीसी, बड़ा झगड़े वाला विषय है। इसका मतलब यह कि उसमें कुछ लोगों को क्रेडिट मिलता है, हर एक को नहीं मिलता। तुम्हें नहीं मिलता क्रेडिट, हमें मिलता है। क्या लोग हेरा फेरी से भी क्रेडिट लेते हैं? बताओ जरा, धीरे से बोलनी है, मोदी जी ना सुन ले। क्या लोग हेरा फेरी से भी क्रेडिट ले लेते हैं? हाँ। क्या फिर मोदी सरकार धरपकड़ करती है कि अरे ये चोरी कर रहा है, ये चोरी कर रहा है, ये चोरी कर रहा है? The answer is yes. इसका मतलब सब गड़बड़े घोटाले यहां होते हैं। अभी हम उसकी बात नहीं करेंगे, ये मंदिर है, यहां पर हम अनाप शनाप बात नहीं करेंगे। मैं आपसे कह रहा हूं, अगर मैंने कार खरीदी और मैंने टैक्स दिया जिसका मुझे क्रेडिट मिल जाएगा, मुझे फटाफट से बताओ उसका क्रेडिट मुझे मिल जाएगा तो क्या ये खर्चा है? जिसका क्रेडिट मुझे मिल जाएगा का मतलब है मुझे वो रिफंड मिल जाएगा। फटाफट से बताओ, I paid something and I will get it back from the government, क्या मेरा खर्चा हुआ? मेरा कोई खर्चा हुआ जब मैंने टैक्स दिया और मैं बाद में सरकार से वापस ले लूंगा, तो मेरा कोई खर्चा नहीं हुआ। तो खर्चा कौन सा होगा? खर्चा होगा जिसका क्रेडिट आपको नहीं मिलता है, जिसका क्रेडिट आपको नहीं मिलता है, <clears throat> जिसका क्रेडिट हमको नहीं मिलता है। तो फटाफट से बताओ, <clears throat> क्या ये सारी बातें जब भी आप पढ़ोगे तो क्या ये पहले बोलना कि सर हमने कोई एसेट खरीदा जिसके ऊपर डीएसी का खर्चा है, ये दोनों बातें जोड़ के पढ़ना। तो मैंने कार खरीदी जिस पर मैंने टैक्स दे दिया, भाई कार खरीदोगे तो टैक्स लगेगा ही लगेगा, जिसका क्रेडिट नहीं मिलेगा तो क्या ये डीएसी है? फटाफट से बताओ। <clears throat> मैंने कार खरीदी, इसका मतलब क्या ये बात तो जरूरी है ना, ये मत तो भूल जाना कि हमने कोई एसेट खरीदा, <clears throat> हमने कोई एसेट खरीदा जिसके ऊपर कोई टैक्स लग गया, जिसका कोई क्रेडिट नहीं है, क्या ये डीएसी है? The answer is yes. क्या ये कैपिटलाइज हो जाएगा? The answer is yes.
ऐसे ही कार खरीदी और कोई वकील साहब को पैसे दे दिए, क्या ये भी हमारे पास कैपिटलाइज हो जाएगा? The answer is yes. क्या हमने कार सेकेंड हैंड खरीदी और खरीदते ही उसकी रिपेयर करवाई, क्या ये भी आपका डीएससी माना जाएगा? The answer is yes, क्योंकि सेकेंड हैंड कार जो आपने खरीदी उस पर जो भी खर्चा था वो कैपिटलाइज करना पड़ेगा। अब आप कहेंगे सर पर ऐसा होता क्यों है, <clears throat> ऐसा होता क्यों है? तो मैं एक काम क्यों ना करूँ, <clears throat> हम आपको यहाँ एक छोटा सा ब्रेक देते हैं और ब्रेक के बाद मैं यहाँ पहले बोर्ड को थोड़ा सा समझ लूँगा और फिर उसके बाद मैं ना कुछ लिखना भी चाहूँ तो लिख सकता हूँ। ओके, तो यहाँ हम आपको 10 मिनट का ब्रेक देंगे। After the break I will continue my discussion with you. Okay, तो we have a short 10 minutes break. Thank you.
वेलकम बैक. क्या आप लोग वापस आ गए हैं? <clears throat> फटाफट से बताएं। सिमरप्रीत, अभिनव, तारक, बालकिशन, अक्षारा, <clears throat> खुशी और शोएक, प्रांजल, हर्षिका, प्राची, उप्रेती और हर्ष, इनामोल, मनीष, खुशी, ऋषु, आदि आदर्श, रवि, रिया, <clears throat> गुरदीप, ऋषभ, प्रिया, सीरत, लक्ष्य, श्लोक, मोहम्मद रियान, नंदनी, मुस्कान और चलिए बहुत है मेरे ख्याल से। <clears throat> अब देखो मैंने बोर्ड चेंज कर दिया पीछे, ठीक है। <clears throat> थोड़ा थोड़ा सा हम सीखेंगे अब आपके साथ।
हमने खरीदी कार जो कि है बिल्कुल न्यू, हमने खरीदी कार जो कि है बिल्कुल न्यू, इसको हमने अपने पास डीएससी में <clears throat> खर्चा कर दिया। तो इस खर्चे को, इस खर्चे को भी हम क्या बोलते हैं? इस खर्चे को भी हम कैपिटल एक्सपेंडिचर बोलते हैं। यानी ये भी कैपिटल एक्सपेंडिचर और ये भी कैपिटल एक्सपेंडिचर, दोनों कैपिटल एक्सपेंडिचर। हमने कार नहीं खरीदी। अब मैंने आपसे कहा मान लो मैंने कोई सेकंड हैंड कार खरीदी, <clears throat> मुझे फटाफट से बताओ, मैंने एक लाख रुपए की कार खरीदी, मैं थोड़ी सी भी इससे बेहतर लेता तो वो डेढ़ लाख की मिलती, तो कोई दिक्कत तो नहीं थी। <clears throat> मैंने एक लाख की खरीदी, बिल्कुल खटारा सी है, अगर मान लो <clears throat> मैं थोड़ी सी भी बेहतर लेता तो डेढ़ लाख की मिलती। क्या आप उसके अंदर डेढ़ लाख को कैपिटलाइज करते कि नहीं करते? भाई मैं जब गया तो एक कार मिल रही थी, एक में कार जो थी वो वही थी, लेकिन उसमें टायर थोड़े बेहतर थे, वो थोड़ी महँगी मिल रही थी। तो अगर मैं बेहतर वाली कार ले लेता तो आप कैपिटलाइज करते। अब मैंने बेहतर वाली कार नहीं ली, मैंने बेहतर वाली कार नहीं ली, <clears throat> मैंने निकम्मी वाली कार ही ले ली और निकम्मी वाली कार में खरीदने के बाद पचास हजार रुपए की रिपेयर करवा दी। फटाफट से बताओ, तो ये भी तो खरीदने का ही खर्चा हो गया ना। खरीदते ही खर्चा कर दिया, क्या मैंने अपनी सेकंड हैंड कार को ही बेटर नहीं कर दिया? फटाफट से बताइए, <clears throat> क्या सेकंड हैंड कार को भी मैंने बेटर कर दिया? द आंसर इज यस. क्या कैपिटलाइज हो जानी चाहिए? The answer is yes. तो हम जब कोई सेकंड हैंड एसेट लेते हैं तो खरीदते ही जो खर्चा करते हैं वो सारा का सारा कैपिटलाइज हो जाता है। अब मेरी बात को ध्यान से सिर्फ सुनते जाना, ठीक है, <clears throat> क्योंकि ये चीज आपको ध्यान से सुननी जरूरी है। जब आप एक कार खरीदते हैं, मान लो ब्रांड न्यू, तो क्या मैं कह सकता हूं उसका एक लेवल ऑफ परफॉर्मेंस है।
जिसे मैंने कह दिया वो हंड्रेड है। हाँ बोलते जाओ। जब मैं कोई कार खरीदता हूँ तो मतलब ये कि उसका, उसको मैंने बोल दिया ये स्टैंडर्ड है, उसको क्या नाम दे दिया मैंने कि ये मेरा एक स्टैंडर्ड है। बताइए मैंने क्या स्टैंडर्ड रखा है? हंड्रेड, उसका एक स्टैंडर्ड है, एक पर्टिकुलर लेवल है, उसके नया इंजन है, नई सीटें हैं, नया सब कुछ है, नया उसमें हॉर्न है, नया उसमें लाइटें हैं, नया उसके अंदर टायर है, सब कुछ ठीक। वो मैंने बोल दिया उसका नाम है स्टैंडर्ड। अब ये बताओ जैसे जैसे टाइम बीतता जाएगा, क्या ये कार जो आपने नई खरीदी है उसकी वैल्यू में गिरावट नहीं आना शुरू हो जाएगी? फटाफट से बताइए। <clears throat> क्या वो स्टैंडर्ड रहेगा जो आपके, आपने नई गाड़ी का स्टैंडर्ड रखा था, क्या वो स्टैंडर्ड रहेगा? The answer is no. <clears throat> अब मुझे ये बताओ, <clears throat> मैंने यहाँ पर आकर के इसमें रिपेयर करवा दी, मैंने रिपेयर करवा दी, क्या वो कार दिनों दिन निकम्मी होती जा रही है? हाँ, मैंने उसकी रिपेयर करवा दी, तो रिपेयर कराने से क्या वो नई से बेहतर हो जाएगी? This is my question to you. क्या नई से बेहतर हो जाएगी? क्या बोलेंगे कि हाँ <clears throat> वो हमारे पास जो कार है वो रिपेयर कराओगे तो फटाफट से बताओ, जो रिपेयर कराओगे कार <clears throat> वो थोड़ी सी बेहतर हो जाएगी। टू मेक it simple, <clears throat> मान लो मेरी कार यहाँ पर पंचर हो गई, तो मुझे बताइए क्या पंचर कार को रिपेयर कराएँगे तो आपने दो सौ रुपए खर्च कर दिए और आपने अपनी कार को पंचर लगवा लिया, क्या वो कार पंक्चर हालात से तो बेहतर हो ही गई ना? जो पंक्चर हालात था उसमें तो चल ही नहीं रही थी, पंचर लगवा लिया तो थोड़ी सी बेहतर हो गई। फिर से उसके बाद वो गाड़ी चलना शुरू हो गई, फिर से चलती गई, चलती गई, चलती गई। क्या ये रिपेयर कैपिटलाइज होंगी जो पंक्चर पर लगाई थी? क्या ये रिपेयर कैपिटलाइज होगी? The answer is no. बताओ क्यों नहीं होगी? क्योंकि this repair will not exceed the standard. इसका मतलब हमारे पास इसे बोलते हैं maintenance. What is word maintenance means? Maintenance word कहाँ से आ रहा है? मेंटेनेंस वर्ड आ रहा है मेंटेन से। तो मुझे ये बताओ, क्या गाड़ी का एक स्टैंडर्ड लेवल है, जब उसमें ज्यादा गिरावट हो जाती है तो क्या रिपेयर करा के उसको थोड़ा सा मेंटेन करते हो? The answer is yes. पर कभी भी आप उसको स्टैंडर्ड से बेहतर कर देते हो? The answer is no. अगर तुमने कभी स्टैंडर्ड से बेहतर कर दिया, मैंने कार के ऊपर वेल्डिंग करा के नई कार चिपका दी, अब मेरी डबल डेकर कार हो गई, फटाफट से बताओ क्या अब मेरा स्टैंडर्ड से भी बेटर पोजीशन हो गई? अब ये मत कहना सर वो तो बड़ी और निकम्मी हो जाएगी, कुछ ना कुछ होगा ना। मैंने कार के अंदर कुछ और इंजन लगवा दिया, अब डबल इंजन कार लगा दी। मैंने कहा मेरी कार में डबल इंजन हो गया है, साथ ही मैंने सीटें चार थी आठ करवा दी, मैंने उसमें सीएनजी का तीसरा इंजन भी लगा दिया। मैंने कहा भाई कमाल कर देंगे अब तो। मुझे फटाफट से बताओ क्या स्टैंडर्ड से बेहतर कर रहे हो? आप में से कितने बच्चे हैं जिन्होंने अपने बाइक को स्टैंडर्ड से बेहतर बनाने के लिए उसके अंदर नए तरह का हॉर्न लगवाया, नए तरह का उसमें कुछ और लगवाया, और वो जो जहां से धुआं निकलता है एग्जॉस्ट पाइप लगवाया? क्या आपने उसे नए से बेहतर करने के लिए किया या मेंटेनेंस के लिए किया? फटाफट से बताओ, please tell me, there is a difference. Maintenance का मतलब होता है स्टैंडर्ड तक लाना, पर तुमने अगर उससे बेहतर करना शुरू कर दिया क्या वो कैपिटलाइज हो जाएगा? The answer is yes. इसलिए वर्ड समझिए, <clears throat> हम अपने पास अगर कभी भी रिपेयर लगाते हैं तो उससे क्या हम स्टैंडर्ड तक ही जा पाते हैं? The answer is हद से हद ये हो जाएगा। क्या आप अपनी कार के सारे के सारे पुर्जे बदल देंगे तो क्या कार नए जैसी हो जाएगी? The answer is yes. But आपकी कार ऐसा नहीं हो जाएगी कि आप बोले कि बहुत ही बढ़िया हो गई है तो नए से भी बेहतर हो गई है, देयरफॉर वो खर्चा कैपिटलाइज नहीं होगा। जैसे लैपटॉप में नया प्रोसेसर लगवा दिया तो ये कैपिटल एक्सपेंडिचर है, बिल्कुल ठीक, लेकिन तुम्हारा पुराना प्रोसेसर खराब हो गया था, तुमने वो प्रोसेसर चेंज कर दिया, ये आपके पास कैपिटलाइज नहीं होगा। क्या आपको मेरी बात समझ में आती है? तुम्हारे लैपटॉप में पुराना प्रोसेसर खराब हो गया, तुमने नया प्रोसेसर लगा दिया, ये कैपिटलाइज नहीं होगा। ये क्या होगा? इसे क्या बोलेंगे? मेंटेनेंस। ओके, तो वो मेंटेनेंस का खर्चा है। <clears throat> अच्छा, अब मैं आपसे पूछ रहा हूं, <clears throat> अगर मान लीजिए <clears throat> मैंने अपने पास एक कार खरीदी जो कि सेकंड हैंड है। अब सारे बच्चे बताओ, मैंने सेकंड हैंड कार खरीदी, इसका स्टैंडर्ड कहां से आए? मैंने खरीदी ही सेकंड हैंड कार है, इसका कहां से आए स्टैंडर्ड? तो अब जो भी कार आपने खरीदी, जिस दिन आपने कार खरीदी, मान लो आपने एक लाख की कार खरीदी और उसी दिन आपने कुछ और खर्चा कर दिया, क्या आप अपने पास स्टैंडर्ड से बेहतर कर रहे हैं उसको? जब खरीदी उससे बेहतर कर दिया, जैसे ही कार खरीदी तो उसका वो स्टैंडर्ड था, कैन यू फील इट? जब सेकंड हैंड कार खरीद कर लाए तो खटारा कार ऐसे ऐसे चल रही थी, आपने खरीदते ही कहा अरे भैया ये तो ऐसे ऐसे चल रही है, इसका सस्पेंशन खराब है, तुमने लाते ही उसमें सस्पेंशन ठीक कराया। तो मुझे फटाफट से बताओ, क्या खरीदने वाले से बेहतर हो गया? अब तुम्हारा स्टैंडर्ड क्या था? एक खड़खड़ाती लड़खड़ाती कार, ये तुम्हारा स्टैंडर्ड था और तुमने उसमें अपने पास अब क्या कर दिया, उसमें तुमने उसके अंदर कुछ रिपेयर करा दी। क्या अब ये नया स्टैंडर्ड बन गया? This is the new standard. क्या ये रिपेयर कैपिटलाइज होगी? क्या ये रिपेयर कैपिटलाइज होगी? The answer is yes. अब मुझे ये बताओ, अब ये सेकेंड हैंड कार का ये स्टैंडर्ड है, तुम इसे इस्तेमाल करते रहे, करते रहे, करते रहे, तुमने फिर से उसके अंदर ये रिपेयर करवाई, क्या अब आपके पास ये कैपिटलाइज होगी? फटाफट से बताओ, क्या फिर से कैपिटलाइज होगी? The answer is no. इसलिए क्या आप रट्टे लगा सकते हैं? आप में से कुछ बच्चे कहें सर एक रट्टा लगा दो, रिपेयर कैपिटलाइज होगी कि नहीं होगी? तो मैं बोलूँगा नहीं भाई, इसका आंसर नहीं दिया जा सकता कि रिपेयर कैपिटलाइज होगी, क्योंकि रिपेयर एक जनरल वर्ड है। You will have to apply in the different context. Okay, anyway let us go back to the concept. और देखो अब मैंने यहाँ सीख लिया है, आ, कौन सा बटन था उससे पूछना एक बार, होम था कि मीनू था? होम था, ओके, होम में ओके ये रहा, नहीं ये नहीं था, होम में जाकर के इधर जाना था और इधर जाना था गुड नोट्स में, और इसमें था। ओके let us सी, आया कि नहीं आया? नहीं आया क्या? आ गया? ये तो बड़ी दिक्कत हो गई। <clears throat> हाँ आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है, थोड़ा टाइम ले रहा है, वापस आ रहा है। <clears throat> तो चलिए, तो अब मैं इसके अंदर अपने पास आ जाओ वापस। तो मुझे ये बताओ, repairs of second hand asset जब आप खरीदते हैं क्या उसके साथ लिखा हुआ है? फटाफट से बताओ, आप पता नहीं मेरी बात को कितना समझ रहे हैं। <clears throat> क्या इन सब खर्चों को जब आप पढ़ रहे हैं, जब आप इन खर्चों को पढ़ रहे हैं, तो क्या आप इसको हमेशा खरीदने के बैकग्राउंड में पढ़ेंगे, खरीदने वाले के साथ, यानी खरीदने के साथ पढ़ेंगे? अगर मान लीजिए आप बोलेंगे खरीदा और टैक्सेस, खरीदा और ट्रेवल, खरीदा और रिपेयर, खरीदा और लाइसेंस, तो कैपिटलाइज होंगे। इसका मतलब क्या दोनों को पढ़ना जरूरी है? The answer is yes. अच्छा, आयुष, आयुषी कह रहे हैं सर टैक्सेस जिनका क्रेडिट नहीं मिलता ये क्या होता है? टैक्सेस दे दिए और वापस नहीं आना, तो क्या खर्चा हो गया? आयुषी फटाफट से बताओ, <clears throat> फटाफट से बताओ, क्या हमने टैक्स पे कर दिया और वापस नहीं मिलेगा टैक्स, गया जेब से, खर्चा हो गया, डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल है।
लेकिन अगर मान लो उसको टैक्स दिया और टैक्स वापस सरकार कर देगी तो आपका टैक्स खर्च हुआ ही नहीं, आपको पैसे वापस मिल जाएँगे, इसलिए वो खर्चा ही नहीं है तो यहाँ पर आना ही बेकार हो जाएगा। ओके, हाँ, रिजुल कह रहे हैं शेयर इश्यू एक्सपेंस का क्या होगा, बाद में आएगा। सेकेंड हैंड व्हीकल में रिपेयर के बाद भी रेडी के यूज के लिए नहीं हुआ, वो भी डीएससी में जाएगा। अच्छा, हर्ष कह रहा है मैंने सेकेंड हैंड कार खरीदी पर अभी रेडी फॉर यूज नहीं हो रही, यानी आप खरीद के उसे अब तैयार किए जा रहे हैं, किए जा रहे हैं, किए जा रहे हैं, सब कैपिटलाइज होता जाएगा। ओके हर्ष, <clears throat> डेप्रीसिएशन क्या होती है, एक बच्चा पूछ रहा है। डेप्रीसिएशन ये वाला कैपिटलाइज नहीं होता, वो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होता है, वो इस एसेट की कंजम्पशन होती है। ओके, जिसका मतलब जब आप एसेट को राइट ऑफ करना शुरू करते हैं तो वो आएगा, वो मेरे नोट्स में बाद में आ रहा है। ओहो, ये लाइन कहाँ से लग गई? <clears throat> तो जो आपकी डेप्रीसिएशन है ना, वो मेरे पास बाद में आ रही है। <clears throat> कंजम्पशन ऑफ एसेट्स, जो कंजम्पशन ऑफ एसेट है ना, उसी में डेप्रीसिएशन आ गई है, तो वो सब हमारे पास राइट ऑफ हो जाएगी। इसका मतलब अभी पहले इसको देखेंगे। अच्छा, मुझे ये बताओ, <clears throat> किसी एसेट को चलाने के लिए मान लो लाइसेंस जरूरी है, आपने कोई फैक्ट्री लगाई और फैक्ट्री के लिए लाइसेंस जरूरी है, क्या लाइसेंस कैपिटलाइज होगा? हमने कोई फैक्ट्री लगाई है, क्या लाइसेंस उसके लिए जरूरी है, कैपिटलाइज होगा? The answer is yes. Construction के खर्चे कैपिटलाइज होंगे? The answer is yes. Temporary construction के खर्चे, वो मैंने ऑलरेडी बता दिया था कि टेम्पररी कंस्ट्रक्शन के खर्चे भी कैपिटलाइज होंगे। एसेट की ट्रांसपोर्टेशन, व्हाट इज ट्रांसपोर्टेशन? खरीदा और अपने घर तक ला रहे हो, क्या उसकी ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा कैपिटलाइज होगा? तुमने टीवी खरीदा और टीवी इतना बड़ा था, उसके लिए स्पेशल तुमने कोई चीज हायर की और उस पर खर्चा हो गया, क्या वो कैपिटलाइज होगा? The answer is yes. Dismantling cost, what is dismantling cost? तुमने कोई बिल्डिंग बनानी है, पर बिल्डिंग जहाँ बनानी है वहाँ पर पहले ही कोई पुरानी बिल्डिंग खड़ी है, तुमने उस बिल्डिंग को तोड़ा तभी तो नई बिल्डिंग बनाओगे, तो क्या डिसमेंटलिंग कॉस्ट कैपिटलाइज होगी? डिसमेंटलिंग का क्या मतलब होता है? तोड़ना, हटाना, डीअसेंबल करना, उसे बोलते हैं अपने पास कि वो आपकी डिसमेंटलिंग कॉस्ट है। <clears throat> ओके, <clears throat> हाँ, अदिति कह रहे हैं जैसे मान लीजिए कार्तिक आर्यन इटली से अपनी कार लाया, तो वो कार जब इटली से इंडिया आई होगी तो जो भी भाड़ा लगा होगा शिप का वो सारा कैपिटलाइज हो जाएगा। ओके, अच्छा, premium for lease for leasehold property, what is premium for lease? <clears throat> आप में से कौन कौन सा बच्चा <clears throat> फ्लैट्स में रहते हैं? मतलब ये कि जिनका <clears throat> घर जो है वो फ्लैट है, आप में से किस किस के मकान है? और बहुत सारे बच्चे बता रहे हैं, हर्षिता भी कह रहे हैं कि हमारे पास भी ऐसा ही है, और निखिल भी कह रहे हैं, राघव भी कह रहे हैं, वो कह रहे हैं जी हमारे पास जो है फ्लैट है। <clears throat> अपने माता पिता से क्वेश्चन पूछना, कहना ये फ्लैट कितने साल के लिए उनका है। जस्ट आस्क मी, मैं यहाँ बैठा हूँ, अपने पापा को पूछो, बोलो ये फ्लैट कितने समय के लिए हमारा है। सर इसमें क्या पूछना है, जब हमारा है तो हमारा है। नहीं भाई साहब, हमारे देश में एक कानून है जो कहता है कि बिल्डिंग्स की लाइफ 99 इयर्स है, एक्सेप्ट हेरिटेज बिल्डिंग्स। बिल्डिंग की लाइफ कितनी होती है? 99 इयर्स। क्या जिस फ्लैट में आप रहते हो 99 इयर्स के बाद उस फ्लैट को तोड़ दिया जाएगा, उस वक्त आपके घर का क्या होगा? मुझे बताइए जरा फटाफट से। <clears throat> मान लो आपका फ्लैट है, डीडीए का फ्लैट है या जो भी डेवलपमेंट अथॉरिटी है, आप उस फ्लैट में रहते हैं, उस फ्लैट को 99 इयर्स के बाद कह दिया जाएगा अब ये रहने लायक नहीं है। मैं कह रहा है ऐसा क्यों है? बेटा हमारे पास एक लैंड डेवलपमेंट एक्ट है जिसने कह रखा है कि जो भी बिल्डिंगें हैं उनकी लाइफ बाय डिफॉल्ट 99 इयर्स है, लेकिन इसमें हेरिटेज बिल्डिंग नहीं है। अब तुम बोलो कि पार्लियामेंट हाउस की बिल्डिंग की लाइफ 100 साल से ऊपर होगी, बाहर निकाल दो पार्लियामेंट से लोगों को, तो हेरिटेज बिल्डिंग को नहीं जोड़ते। लेकिन जो हमारे मकान है या ता, ताजमहल हेरिटेज है, हम ताजमहल नहीं है ना, तो जो मेरा मकान है उसकी लाइफ 99 इयर्स हो जाएगी। क्या सरकार आके मेरे घर के बाहर चिट्ठी चिपका जाएगी कि मकान तोड़ो? क्या आपको मालूम है 99 इयर्स के बाद सरकार आएगी, बोल मेरे घर के बाद चिप, कागज चिपका जाएगी कि मकान को तोड़ो वरना डिमोलिश कर देंगे। फ्लैट का क्या होगा? फ्लैट में तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी। अगर फ्लैट में ऐसा हो जाएगा तो फ्लैट में तो भाई साहब अगर तोड़ देंगे तो फिर तो हम हवा में रहते हैं। अब फ्लैट में क्या होगा? क्या आपका अधिकार रहेगा कि नहीं रहेगा? This is the important question. Ask your father, what will happen after 99 years? Will we get the rights when the new building is constructed again? तो क्या मेरे पास उसके ऊपर फिर से वहाँ रहने का अधिकार आएगा कि नहीं आएगा? तो आपके पापा ने कहा हाँ, राइट आएगा। जब हम डिमोलिश कर देंगे, जब हम तोड़ देंगे, तो उन्होंने कहा दोबारा से जब बनाएँगे तो फिर से राइट आ जाएगा। बनाएँगे आप ही, आप ही खर्चा करके बनवाएँगे, और आपने कहा अब हम बनवाएँगे और आपका राइट रहेगा वहाँ पर रहने का। तो आपके पास जो जगह है, जो फ्लैट है, उसे बोलते हैं फ्री होल्ड। क्या बोलते हैं?
फ्री होल्ड, तो आपका अगर फ्लैट है फ्री होल्ड का तो चिंता की बात नहीं है। What will happen after 99 years? उस फ्लैट को तोड़ा जाएगा, मान लो तीन फ्लोर्स हैं, तीनों फ्लोर्स को तोड़ा जाएगा, फिर तीनों फ्लोर वाले मिलकर के पैसा लगाएँगे और तीनों फ्लोर फिर से बनाएँगे, और आप जिस फ्लोर में पहले रहते थे उसी फ्लोर में दोबारा रहना शुरू कर दोगे। क्या आपको मेरी बात समझ में आ गई? हाँ, माही कह रहे हैं क्या ये फ्लैट्स में ही होता है? नहीं, फ्लैट मैंने एग्जांपल दिया है, हर एक में अप्लाई होता है। अगर आपके पापा ने कहा नहीं बेटा, आफ्टर 99 इयर्स हम इस फ्लैट से बाहर चले जाएँगे और हमारा इस पर राइट नहीं रहेगा, तो बताइए आपके फ्लैट को क्या बोलेंगे? आपके फ्लैट को बोलेंगे लीज होल्ड प्रॉपर्टी। क्या बोलेंगे? Lease hold property. Lease hold मतलब एक पर्टिकुलर पीरियड के लिए आपको लीज पर सरकार ने दे रखी है, पट्टे पर दे रखी है। पट्टे का मतलब है एक निश्चित समय के लिए आपको दे रखी है। तो आप मुझे फटाफट से बताइए, क्या आपके लिए लीज होल्ड प्रॉपर्टियाँ चिंता का विषय नहीं है? फटाफट से बताइए, क्या आपके लिए चिंता का विषय नहीं है? हर्षिता कह रहे हैं ये तो बड़ी दिक्कत है, फ्री होल्ड वालों को तो फायदा हो गया, उसमें तो क्या मकान को तोड़ो दोबारा बना के फिर रहना शुरू कर दो, फ्लैट को तोड़ो मिलकर के सारे बनाओ और फिर रहना शुरू कर दो। लीज होल्ड में मकान को तोड़ो फिर तुम बना ही नहीं सकते, फिर कौन बनाएगा? फिर सरकार बनाएगी, तुम नहीं बनाओगे, या बिल्डर बनाएगा जिसका था, जिसने बेचा तुमको। तो जितने भी लोग आप में से लीज होल्ड में रहते हैं, 99 इयर्स के बाद जिससे तुमने खरीदा था, जिस बिल्डर से या सरकार से तुमने लिया था, उनका वापिस हो जाएगा। हाँ, दिव्यांशी कह रहे हैं बंगले पर भी अप्लाई होता है। हाँ, सभी पर अप्लाई होता है। अगर वो फ्री होल्ड है फिर तो आप वहाँ रह सकते हो परमानेंट। दादा खरीदे पड़पोता बरते, दादा खरीदे पड़पोते का भी पड़पोता बरते, ये पॉसिबल है फ्री होल्ड में, लीज होल्ड में नहीं है। अब आपको मैं बताता हूं, एक बच्चा कह रहा है आप तो हमें डरा रहे हो। एक ऑप्शन है तुम्हारे पास, सरकार स्कीमें निकालती रहती है कि लीज होल्ड को फ्री होल्ड में करवा लो। अख-, अखबार में छोटे-छोटे विज्ञापन आते हैं सरकारी कि हमने लीज होल्ड के लिए खिड़की खोल रखी है, आप इसको फ्री होल्ड करवा लो। क्या आपको अपने पापा को ये कहना चाहिए कि भाई दे, ये देखो गाजियाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी ने लीज होल्ड को फ्री होल्ड करने में कैंप लगाया हुआ है, जाओ और जाकर के फ्री होल्ड कराओ, क्योंकि दादा खरीदे पड़पोता बरते वाला रूल तब लगेगा।
बोलिए, आप अपने घर में आप राय देंगे कि नहीं देंगे? और आप बेटा मेरी बात सुनो, अब आप छोटे बच्चे नहीं हो, अपने घर के अफेयर्स में इन्वॉल्व हुआ करो, अपने माता पिता के साथ बैठो, सुनो, बात करो, उनकी बातें सुनो, ओके? अब तुम्हारी वो उम्र चली गई खेलने खिलाने वाली, अब तुम्हारी उम्र अब मेच्योर्ड फैसले करने वाली है, और अब तुम चार्टेड अकाउंटेंट ही बन रहे हो, ठीक है? <clears throat> अब सारे बच्चे बताओ, क्या अब लीज होल्ड फ्री होल्ड करवाना है तो तुम अपने डेवलपमेंट अथॉरिटी के ऑफिस में गए, आपने कहा जी मैं अपने मकान को फ्री होल्ड कराना चाहता हूं, क्या वो आपको एक फॉर्म दे देंगे उसके भर करके कि लो भैया ये फॉर्म भर के दो? आप फॉर्म भर दोगे, फिर क्या होगा? फॉर्म जमा कराओगे तो सरकार पता क्या मांगेगी? पैसा मांगेगी आपसे, कहेगी फ्री होल्ड कराना है, पैसा लगेगा। अच्छा, ये दो नंबर की बात कर रहा हूं कि एक नंबर की बात कर रहा हूं? दो नंबर की तो बात ही नहीं कर सकता, ये मंदिर है, दो नंबर की बात नहीं कर रहा। सरकार कहती है मुझे तो इतने रुपए का चार्जेस पे करो तब मैं अपने पास इसे फ्री होल्ड करती हूं। उसको बोलते हैं premium for lease hold properties. क्या बोलते हैं उसको? Premium for lease hold properties. इसको दिमाग में अच्छी तरह डाल दो। क्या ये स्टैंडर्ड से बेहतर हो रहा है एसेट? क्या ये मैं कह सकता हूं कि मेरा एसेट जो था वो यहां पर आकर बन रहा है फ्री होल्ड, ये कैपिटलाइज हो जाएगा? The answer is yes, ये कैपिटलाइज हो जाएगा। इसे बोलते हैं premium for lease hold property, यानी लीज होल्ड प्रॉपर्टी का ये प्रीमियम है और ये आपको अपने पास कैपिटलाइज करना पड़ता है। <clears throat> आ, अनन्या कह रहे हैं कि मेरी नानी के घर है 1955 से, so it will be free hold property. Ananya 99 years तो हुए नहीं ना, 1955 से अगर आपके पास एक घर है तो उसके 99 इयर्स कब होंगे? उसके दो हज़ार चौवन में, 2054 में होंगे। तो इसका मतलब मैं ये नहीं कह सकता हूं कि वो फ्री होल्ड है। वैसे मैं बता दूं कि सरकार इसकी बार-बार स्कीम्स निकालती रहती है and there is a very very high possibility कि आप जिस घर में रहते हैं वो फ्री होल्ड ही हो। Okay, therefore there is no need to worry, but definitely you should ask your parents कि हम जिसमें रहते हैं वो लीज होल्ड है कि फ्री होल्ड है। तो जैसे ही आपके पापा ने कहा बेटा लीज होल्ड है, तो आप उन्हें कहना पापा इसे फ्री होल्ड करवा लेते हैं, जो खर्चा है दे दो और करवा लो। ओके, तो your father will be very happy कि अब बच्चा समझदार हो रहा है, वो घर के मैटर्स के अंदर भी राय दे रहा है। Okay, you will definitely talk to him. <clears throat> Sujal कह रहा है नवंबर 2023 में क्या नया सिलेबस आ जाएगा? नया सिलेबस आने वाला है, थोड़े दिन रुक जाओ, पर वो मई 24 से आएगा, आपके लिए कुछ नहीं आएगा। ओके, <clears throat> तो ये होती है हमारे पास ऐसा। अच्छा, आप में से ये बताओ, क्या आपको ये बात मालूम है कि जब आप कोई प्रॉपर्टी खरीदते हैं तो उसका रजिस्ट्रेशन भी कराना होता है? फटाफट से बताओ, <clears throat> क्या आपको मालूम है जब आप कोई प्रॉपर्टी खरीदते हैं तो उसकी लोकल लैंग्वेज में दिल्ली में बोलते हैं रजिस्ट्री। भाई मकान खरीदा है, रजिस्ट्री करवाओ। <clears throat> फटाफट से बताओ, क्या रजिस्ट्री डीएसी है? क्या रजिस्ट्री डीएसी है? रेडी फॉर यूज करने के लिए जरूरी है? The answer is yes, इसलिए कैपिटलाइज होगा। अच्छा, मैंने मकान खरीदा, रजिस्ट्री करवाई और लड्डू बांटे मोहल्ले में, क्या लड्डुओं का खर्चा कैपिटलाइज होगा? फटाफट से बताओ, क्या लड्डुओं का खर्चा कैपिटलाइज होगा? The answer is no. बताओ क्यों लड्डुओं का खर्चा कैपिटलाइज क्यों नहीं होगा? क्योंकि लड्डुओं का खर्चा डीएसी नहीं है, वो डीएसी नहीं है। ओके, <clears throat> तो इसलिए पंडित जी का खर्चा, तुमने पार्टी कराई, हाउस वार्मिंग पार्टी कराई, ये सब कुछ कैपिटलाइज नहीं होगा। <clears throat> आपने ट्रायल रन पर कुछ खर्चे कर दिए। Now what is trial run? Trial run का मतलब क्या होता है? <clears throat> जब आप कोई एसेट खरीदते हो तो उसका ट्रायल रन करते हो। <clears throat> Premium Aditi होता है जो सरकार को आप पैसा देते हैं, वो प्रीमियम है, ठीक है। <clears throat> आप में से कितने बच्चों ने घर में प्रिंटर खरीदा <clears throat> हुआ है? आप में से कितने बच्चों ने अपने घर में प्रिंटर खरीदा हुआ है? ओ my God, सारे बच्चे कह रहे हैं हमारे पास भी है। लक्ष्य, सेजल, निकिता, धैर्य, प्रांजल और सीरत, और इधर से भी इनके तीस सेकंड बाद आएंगे आंसर। इन सब ने भी खरीद रखा है। पहली बार प्रिंटर लिया था तो पहले दस प्रिंट चाहिए थे कि वैसे ही निकाल दिए थे? फटाफट से बताओ। <clears throat> जब तुमने प्रिंटर खरीदा था तो पहले दस प्रिंट जो तुमने निकाले थे वो यूज के लिए निकाले थे कि सिर्फ देखने के लिए निकाले थे? ओ my God, बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं सर वैसे ही निकाले थे। <clears throat> उसके अंदर कलर देखने के लिए, प्रिंट का देखने के लिए, सब ठीक ठाक चलता है कि नहीं। जो वो खर्चा था क्या वो कैपिटलाइज होना चाहिए? वो ट्रायल रन का था, तो जो ट्रायल रन के खर्चे हैं क्या वो कैपिटलाइज होने चाहिए? The answer is yes, trial run के खर्चे कैपिटलाइज होने चाहिए। एक और भी खर्चा है, वो है बोरोइंग कॉस्ट। इस पर ज्यादा चर्चा मैं नहीं करूंगा, ये बाद में इंटरमीडिएट में आएगा। जब कोई एसेट बना रहे हो, जब कोई मकान बना रहे हो, जब कोई बिल्डिंग बना रहे हो, तुमने लिया हुआ है लोन, उसका ब्याज भी आपका डीएसी मानते हैं। कौन बोलता है ये? ये एएस सोलह बोलता है। अभी इस पर ज्यादा चर्चा नहीं करेंगे हम लोग, लेकिन मैंने सिर्फ एग्जाम्पल देना था। तो मैंने आपसे कहा अगर आप मकान बना रहे हो और मकान बनाने के लिए आपने बैंक से लोन ले लिया, तो जो ब्याज का खर्चा है माना जाता है कि वो भी आपका डीएसी है।
ओके, इस पर ज्यादा चर्चा कब होगी? जब तुम्हारी मूछें और घनी हो जाएंगी। अभी मूछें कोमल कोमल हैं, अभी तुम छोटे बच्चे हो, अभी तुम्हें इसके ज्यादा बात नहीं बताएंगे। अच्छा, कौन से खर्चे ऐसे हैं जो डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल नहीं है? बताया मैंने, पूजा का खर्चा है, ये सैलरी है, कौन से स्टाफ की? जो ऑपरेटिंग स्टाफ है। ऑपरेटिंग स्टाफ का क्या मतलब होता है? जो उस एसेट को चला रहा है। मैंने कार खरीदी और कार का ड्राइवर रखा, क्या ड्राइवर की सैलरी डीएससी है? फटाफट से बताओ, <clears throat> क्या वो खर्चा हमारे पास ड्राइवर की सैलरी वो डीएससी है? वो थोड़ा ना डीएससी है। लेकिन अगर कोई कार बना रहा होता तो डीएससी हो जाती, पर अब आप उसे ऑपरेट कर रहे हैं। ऑपरेटिंग, ऑपरेटिंग मतलब चलाने के लिए, वो कैपिटलाइज नहीं होगा। <clears throat> Harshita कह रहा है सर ट्रायल रन को कैपिटलाइज क्यों किया? क्योंकि हर्षिता ट्रायल रन हमारा रेडी फॉर यूज होने के लिए चेक करने का खर्चा है। अब चेक कर रहे हैं कि ये रेडी फॉर यूज है कि नहीं है, इस, इसलिए वो हमारा खर्चा डीएससी माना जाता है। जब तक चेक नहीं करोगे, अब मैंने पिज्जा मेकिंग मशीन खरीदी है तो मैं भी डोमिनोज पिज्जा बेचूंगा, तो मैं पहले चेक करूंगा ना कि मैं ग्राहकों को पिज्जा बेच रहा हूं, वो बन भी ठीक रहा है कि नहीं बेच रहा। तो जब तक वो रेडी नहीं हो जाएगा तब तक मैं जितने ट्रायल रन करूंगा सारे खर्चे कैपिटलाइज हो जाएंगे। Okay Harshita, how do we identify the properties freehold property और not? Very good question Palak. Palak ने कहा है सर पापा से हम पूछेंगे तो कैसे पता चलेगा कि वो खर्चा हमारा जो है वो फ्री होल्ड है या हमारे पास कौन सा है? अगर आपके पापा के पास उस फ्लैट की सेल डीड है, कौन सी डीड है? सेल डीड है, वर्ड बोल रहा हूं सेल डीड, तो यानी वो फ्री होल्ड है। लेकिन अगर वो सेल होल्ड, अगर उसकी सेल डीड नहीं है और उनके पास बाकी एग्रीमेंट्स हैं, पेपर्स हैं, कोई पावर ऑफ अटॉर्नीज हैं, तो यानी वो लीज पर है अभी। ओके, बाकी इस पर चर्चा बाद में करेंगे, वो हमारे टॉपिक से संबंधित नहीं है, इसलिए मैं ज्यादा चर्चा नहीं करूंगा। चलिए, <clears throat> तो मैंने अपने पास कहा कि ये खर्चे हैं। दूसरी बात मुझे ये बताओ, ये सारे खर्चों में एक चीज जरूरी थी, बताओ क्या? एसेट का खरीदना जरूरी था। इन सब में क्या जरूरी था? एसेट का होना जरूरी है जिसे आपने पहले खरीदा और उस पे खर्चा किया। तो फर्स्ट कंडीशन में आपको मैंने पूरा कर दिया, आपने एसेट खरीदा और आपने उस पर खर्चा कर दिया, डीएससी का खर्चा, बाकी खर्चा नहीं। एसेट खरीदो, वो खर्चा कैपिटलाइज हो जाएगा, उस एसेट का डीएससी कैपिटलाइज हो जाएगा। अब बारी आती है, तुम एसेट खरीद चुके हो, खरीदने के बाद उस पर कोई खर्चा कैपिटलाइज होगा कि नहीं होगा? मतलब अब तुमने कार पहले की खरीद रखी है, अब वो कैपिटलाइज होगी कि नहीं होगी? Now listen carefully, अगर इंस्टीट्यूट आपको सवाल पूछता है, कह रहा है ये कार खरीद रखी है हमने, खरीदी थी दो साल पहले और हमने इसमें पेट्रोल डलवाया, ये कैपिटलाइज होगा कि नहीं होगा? या हमने उसका इंश्योरेंस करवाया, ये कैपिटलाइज होगा कि नहीं होगा? पहले सारे एग्जाम्पल कौन से वाले थे, भूल मत जाना, पहले सारे एग्जाम्पल कौन से थे? बोरिंग कॉस्ट की चर्चा बेटा बाद में पढ़ेंगे आप लोग इंटरमीडिएट में। <clears throat> हाँ अभिषेक, <clears throat> तो मुझे फटाफट से बताइए। <clears throat> तो भाई अगर पहले वाले थे तो वो सारे डीएससी वाले थे, ओके। अब इधर आ जाओ कि जो आपने अपने पास एक्सपेंडिचर कर दिया है, जो आपके एसेट की वैल्यू को इनहेंस करता है, एसेट पहले का था, आपने उसकी वैल्यू को इंक्रीज कर दिया है। फटाफट से बताओ इंक्रीज किससे ज्यादा होना चाहिए? इंक्रीज किससे ज्यादा होना चाहिए? इंक्रीज स्टैंडर्ड से ज्यादा होना चाहिए। स्टैंडर्ड क्या होता है? जब नई गाड़ी लोगे तो स्टैंडर्ड क्या होगा? जब नई गाड़ी लोगे तो नया स्टैंडर्ड होगा। अगर तुम सेकंड हैंड गाड़ी लोगे तो बताओ स्टैंडर्ड क्या होगा? जब सेकंड हैंड गाड़ी लोगे तो सेकंड हैंड को जब तुमने लिया था और लेते ही जो रिपेयर करवा दी थी, उसके बाद जो बनेगा वो स्टैंडर्ड है। क्या आप मेरी बात समझ रहे हैं? इसका ना स्टैंडर्ड सबका होगा, नए वाले का बेहतर स्टैंडर्ड होगा और सेकंड हैंड वाले का लो स्टैंडर्ड होगा, स्टैंडर्ड सबका होगा। अगर आपने कोई खर्चा कर दिया जो उसके स्टैंडर्ड को इंप्रूव करे, वो कैपिटलाइज होगा, ओके। लेकिन अगर आपने कोई खर्चा कर दिया जो उस एसेट को कंज्यूम कर रहा है, यानी डेप्रिशिएट कर रहा है या मेंटेन कर रहा है, वो कैपिटलाइज नहीं होगा, ओके। तो इसका मतलब अब आपने अब क्या देखना है? अब यहाँ पर एसेट खरीदने को देखना है कि नहीं देखना? इस कंडीशन में एसेट खरीदना नहीं देखना, इसमें क्या देखना है? इसमें देखना है आपने एसेट का स्टैंडर्ड क्या था, बस आपने देखना है एसेट का स्टैंडर्ड क्या था जो जब खरीदा गया था, अगर उससे बेहतर हो गया तो कैपिटलाइज होगा। अच्छा, क्या बेहतर चेक करोगे? जैसे उसकी एफिशिएंसी बढ़ गई या उसकी कैपेसिटी बढ़ गई, तुमने कार के ऊपर एक और इंजन लगा दिया, कार के ऊपर एक और छत डाल के चार सीटें और लगा दी, कैपिटलाइज होगा? तुमने कार में एक और छत लगा दी तो एक और तरह से काम कर दिया, कैपिटलाइज होगा? The answer is yes. और तुमने एफिशिएंसी उसकी बढ़ा दी, तुमने सीएनजी का इंजन लगा दिया उसके अंदर, क्या तुम्हारे पास एफिशिएंसी बढ़ रही है? The answer is yes, capitalise होगा। <clears throat> किन चीजों से एफिशिएंसी नहीं बढ़ती है? <clears throat> किन चीजों से एफिशिएंसी नहीं बढ़ती है? इन्हें बोलते हैं मेंटेनेंस तथा मेंटेनेंस तथा कंजम्पशन ऑफ एसेट्स। ये वो हैं जो आपके पास सब कहां जाएंगे, ये रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। ये सब के सब कहां चले जाएंगे? Revenue expenditure. एग्जांपल देखो, जैसे तुमने अपने वॉर्न आउट पार्ट्स, जो पार्ट्स घिस गए थे उनको रिप्लेस किया। एक बच्चे ने भी एग्जांपल भी दिया था, तुमने अपने लैपटॉप में प्रोसेसर को चेंज कर दिया, घिस गया था, खराब हो गया था, तो फटाफट से बताओ ये क्या है? Replacement of worn out part, ये कौन सा खर्चा है? Revenue expenditure. आपने कोई कंज्यूम कर ली बिजली या पेट्रोल उस एसेट को चलाने के लिए, बिजली खर्च की, पेट्रोल खर्च किया, क्या है ये सारा का सारा? Revenue expenditure. क्या बिजली और पेट्रोल से स्टैंडर्ड से ऊपर जाता है एसेट? फटाफट से बताओ, क्या बिजली और पेट्रोल से एसेट जो है वो स्टैंडर्ड से ऊपर चला जाता है? नहीं, वो ऊपर नहीं जाता। देयरफॉर वो हमारा खर्चा क्या है? वो रेवेन्यू का है। तुमने रिपेयर करवाई, चाहे नॉर्मल चाहे कोई एबनॉर्मल नेग्लिजेंस, गाड़ी के दरवाजे खुले रह गए, शीशे खुले रह गए और बंदर घुस गए, उन्होंने सारी सीटें फाड़ दी, आपने नए सीट कवर लगवाए, फटाफट से बताओ ये खर्चा कौन सा है? हमसे गलती हो गई थी, गाड़ी के शीशे खुले रह गए थे, अंदर बंदर घुस गए, बंदरों ने सारी चीजें तोड़ डाली, क्या ये कैपिटलाइज होगा? आपने नई चीज लगवाई है, आपने नई सीट कवर लगवाए हैं, क्या ये कैपिटलाइज होगा? The answer is no. बताओ ये वाला कैपिटलाइज क्यों नहीं होगा? क्योंकि ये स्टैंडर्ड से बेहतर नहीं हो गया। क्या वो सीट कवर लगा के स्टैंडर्ड से बेहतर हो गया? नहीं हुआ। Therefore this will not be capitalised. अच्छा, ये नेग्लिजेंस की कोई चिंता नहीं करनी है। बच्चे ने पूछा था डेप्रीसिएशन या एसेट को राइट ऑफ जो करते हैं, ये तो नॉर्मल मेंटेनेंस है या नॉर्मल राइट ऑफ है, ये सारा भी वहीं पर जाएगा। मान लो हमारे एसेट पर किसी ने को, <clears throat> case कर दिया, कहता है ये तो मेरा एसेट है, उसने हमारे टाइटल पे झगड़ा कर दिया, कह रहा है तुम्हारी कार नहीं है ये मेरी कार है, और तुम कोर्ट में जाकर वकील को पैसे दे रहे हो और अपना टाइटल डिफेंड कर रहे हो। What is title defend? Title defend का क्या मतलब होता है? कि तुम अपने आप को बचा रहे हो। कोई तुमसे कह रहा है ये एसेट मेरा है, खोसला का घोंसला, याद है आपको? हालांकि वो फिल्म तो कहानी थी एक, उसमें तो उन्होंने दिखाया कि हाँ ठीक है, उन्होंने कोई नौटंकी करी और नौटंकी से अपने पास अपनी एसेट को वापस छीन लिया। लेकिन अगर रियल लाइफ में खोसला का घोंसला हो जाए, हमारे मकान पर कोई आकर के अपना कब्जा कर ले।
हमें वकील के पास जाना पड़ेगा, और कोई तरीका नहीं है। तो वकील के पास जाओगे, कोर्ट कचहरी के अंदर खर्चा होगा। क्या ये खर्चा रेवेन्यू है कि कैपिटल एक्सपेंडिचर है? फटाफट से बताओ। <clears throat> ये खर्चा जो भी टाइटल के लिए है, ये सब भी रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। तो कोई मुश्किल काम थोड़ी ना है। तो हमने अपने पास बता दिया ये खर्चे आपको ध्यान रखने हैं। एक और भी बात सुननी है, कोई भी। अच्छा, अब आपको मैंने पहले दो कंडीशन बता दी, मुझे फटाफट से बताना पहली कंडीशन जो थी वो किसके लिए थी? जब आप कोई एसेट खरीदते हैं या बनाते हैं। मैं समराइज कर दूं एक बार। <clears throat> ये क्या हो गया अब? <clears throat> पहली कंडीशन क्या थी फटाफट से बताओ। पहली कंडीशन थी आपने कोई एसेट खरीदा या या को तो फिर ऐसे लिखना पड़ेगा ना, या बनाया। तो फटाफट से बताओ क्या इसका खर्चा कैपिटल एक्सपेंडिचर है? फटाफट से बताओ हाँ कि ना। इसका खर्चा कैपिटल एक्सपेंडिचर है। क्या इसके खर्चे के साथ इसका डीएसी भी कैपिटल एक्सपेंडिचर है? The answer is yes, ये भी कैपिटल एक्सपेंडिचर है। ठीक है, सबसे ज्यादा अगर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, एक बार जाना जरा बाहर, <clears throat> फटाफट से जाओ, एक मिनट होल्ड करो, ऑडियो कर दो, चालू है। अच्छा, तो मैंने कहा एसेट को खरीदा या बनाया कैपिटल एक्सपेंडिचर, और उसका डीएसी भी क्या होगा? Capital expenditure. दूसरा मैंने क्या बोला कि किसी एसेट के लिए है, क्या एसेट यहां पर भी है? हाँ, एसेट है पहले से ही।
लेकिन जो खर्चा था उसने क्या कर दिया? उसने इंप्रूव कर दिया स्टैंडर्ड। क्या कर दिया उसने? स्टैंडर्ड को इंप्रूव कर दिया। तो क्या ये भी खर्चा आपके पास कैपिटल एक्सपेंडिचर है? द आंसर इज यस, ये भी कैपिटल एक्सपेंडिचर है। अच्छा, तीसरी कंडीशन एक और भी है, वो कंडीशन एसेट की नहीं है। अब मैं आपको ये नहीं कह रहा कि कोई एसेट है, मैंने कहा कोई भी खर्चा अगर तुम्हारे को फ्यूचर में, फ्यूचर में रेवेन्यू, रेवेन्यू का मतलब है धंधे से कमाई को जनरेट करवाएगा, जो आपकी मदद करता है फ्यूचर में रेवेन्यू। कौन सा फ्यूचर देखना है फटाफट से बताओ, फ्यूचर कौन सा देखना है, कितना फ्यूचर देखना है तुमने? अगर तुम तीन महीने के फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना रहे हो तो यानी तीन महीने के बियॉन्ड तुम्हारे को फायदा देगा, और अगर एक साल के बना रहे हो तो एक साल के बियॉन्ड तुम्हें उसका फायदा देगा। ओके, <clears throat> इसका मतलब ये हो गया कि फ्यूचर में अगर तुम्हारे पास रेवेन्यू जनरेटिंग कैपेसिटी होगी तो हम अपने पास इसे भी कैपिटलाइज करते हैं। अच्छा ये बताओ, इतना सब करने के बाद क्या हम कुछ टेस्टिंग भी करते हैं? फटाफट से बताओ, <clears throat> क्या इतना करने के बाद हम बाद में इसकी टेस्टिंग भी करते हैं कि हो सकता है ये अभी भी कैपिटल में ना जा रहा हो, तो क्या हम इसको बाद में टेस्ट भी करते हैं? द आंसर इज यस. वो टेस्टिंग को मैंने अपने पास समझाया अभी तक नहीं है। अदिति कह रहा है मैंने लास्ट पार्ट वाला नहीं समझा, लास्ट वाला मैंने समझाया नहीं। दो बातें मैंने कवर कर दी हैं, अब मैं थर्ड बात आपके साथ करने जा रहा हूं, तो क्या आप तैयार हैं? तो आइए मेरे साथ साथ। अब मुझे वापस कौन सा बटन दबाना है? होम पेज पे। ओके, होम पे, होम पे जाकर इधर जाना है और इधर जाना है। <clears throat> चलिए जी, अब आ गया मेरे पास ये वाली कंडीशन, <clears throat> हेल्प्स इन, ये थर्ड कंडीशन है, helps in future revenue generation, जिससे हमारे करंट पीरियड से ज्यादा बेनिफिट हमको फ्यूचर में होगा। <clears throat> यहां पर आकर के <clears throat> कौन सी चीजें हैं जिसका हमको फ्यूचर में फायदा होगा? अब आपको थोड़ा सा बताना चाहता हूं मैं कि ये बातें आप लोगों को, <clears throat> ये बातें आप लोगों को बताई जाती हैं फाउंडेशन में। जैसे एक बच्चे ने बोला था ह्यूज एडवर्टीजमेंट एक्सपेंस, क्या इसका फ्यूचर में आपको फायदा होगा? फटाफट से बताइए हाँ कि ना। क्या ह्यूज एडवर्टीजमेंट का एक्सपेंस, क्या ये आपके पास कैपिटलाइज होना चाहिए? <clears throat> तो आप फाउंडेशन में पढ़ेंगे, द आंसर इज यस. आप फाउंडेशन में पढ़ेंगे कि ये कैपिटलाइज होना चाहिए।
लेकिन जब आप इंटरमीडिएट में आएँगे तो आपको बताया जाएगा ये कैपिटलाइज नहीं होना चाहिए। इसका मतलब क्या मैं आपको ये गलत पढ़ाने जा रहा हूँ? The answer is yes, ये मैं गलत पढ़ाने जा रहा हूँ। अब गलत क्यों पढ़ाने जा रहा हूँ? सारे बोलो जय माता दी। सीए इंस्टीट्यूट आपको जो पढ़वाएगा वही तो हम पढ़ाएँगे। इसका मतलब इंटरमीडिएट में चीजें बदल गई हैं, फाइनल में चीजें बदल गई हैं, पर फाउंडेशन में अभी भी आपको ये गलत पढ़ाया जाएगा। पास किससे हो गए? इंस्टीट्यूट ने पास करना है, किससे पास हो गए? उसी से तो पास हो गए ना, कि जो बातें इंस्टीट्यूट कहेगा तो उसी से तो पास हो गए। तो इंस्टीट्यूट ने आपको बोला इसे कैपिटलाइज करो, तो क्या इसे कैपिटलाइज करेंगे? The answer is yes. बताओ ह्यूज एडवर्टीजमेंट के खर्चे को कैपिटलाइज क्यों कर रहे हैं? ह्यूज एडवर्टीजमेंट के खर्चे को कैपिटलाइज क्यों कर रहे हैं? क्योंकि मैंने कहा इससे मेरे पास फ्यूचर में, मैंने कहा इससे मेरे पास फ्यूचर में, मुझे फ्यूचर में रेवेन्यू जनरेट होगा, आमदनी होगी। अब आप में से कुछ बच्चे कहेंगे कि सर ऐसा क्या है कि आप अभी तो बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, फिर आप कह रहे हैं इंटरमीडिएट में बदल जाएगा आकर, क्या क्यों बदल रहा है? <clears throat> एक ना कंडीशन और होती है, वो बेनिफिट आपके नियंत्रण में होना चाहिए। वो बेनिफिट क्या होना चाहिए? आपके कंट्रोल में होना चाहिए। <clears throat> मैंने विज्ञापन किया, washing powder Nirma, washing powder Nirma, दूध सी सफेदी निरमा से आए, मैंने विज्ञापन कर दिया। अब आप सारे बच्चे फटाफट से मम्मा से बोलो निरमा खरीदो, <clears throat> अपने अपनी मम्मा से कहो कि निरमा ही खरीदो, <clears throat> फटाफट से बताओ। आपकी मम्मा आपको क्या कह रही है? <clears throat> कह रही पागल मत बनो, निरमा दिन भर विज्ञापन देखते हो तो क्या चीजें खरीदना शुरू कर देते हो? फटाफट से बताओ, क्या चीजें खरीदना शुरू कर देते हो? नहीं खरीदते ना। <clears throat> मैं आपसे कहता हूँ, अब मैं आपकी गर्दन पकड़ लूँ, मैंने कहा विज्ञापन देखा था ना, खरीदोगे क्यों नहीं? क्या मैं इस बेनिफिट को कंट्रोल कर सकता हूँ? मैंने विज्ञापन तो किया, पर क्या मैं इसका बेनिफिट कंट्रोल कर सकता हूँ? फटाफट से बताओ। <clears throat> मैं कंट्रोल तो नहीं कर सकता ना, विज्ञापन दिखा सकता हूँ, पर आप जरूरी थोड़ी ना कि उसे खरीदें। तो क्या ये बेनिफिट मेरे कंट्रोल में है? फटाफट से बताओ, क्या ये मेरा बेनिफिट कंट्रोल में है? The answer is no.
जो कंट्रोल में नहीं है क्या वो मेरा एसेट है? जो मेरे कंट्रोल में ही नहीं है मेरा वो एसेट है? The answer is no, इसलिए वो कैपिटलाइज नहीं होगा। मैं आपको बताता हूं ये वर्ड कंट्रोल कितना इंपॉर्टेंट है, आपको दिखाई देगा कंट्रोल कितना इंपॉर्टेंट वर्ड है। आप ये बताइए, आपके घर के आगे से मेट्रो निकलना शुरू हो गई, क्या आपको फायदा होगा कि नहीं होगा? आपकी दुकान है घर के बिल्कुल पास, घर के आगे मेट्रो निकल रही है, क्या आपको इसका फायदा होगा? मेट्रो स्टेशन है, मेट्रो से लोग उतरते हैं, उतरते ही आपकी दुकान पर आना शुरू हो जाएंगे, क्या आपको फायदा हो रहा है कि नहीं हो रहा? फटाफट से बताइए। क्या आपके घर के पास मेट्रो स्टेशन का आपको फायदा हो रहा है कि नहीं हो रहा? इकोनॉमिक बेनिफिट रुपयों में, आर्थिक रूप में, ये मत कहना घर के पास मेट्रो स्टेशन है तो फायदा आसानी से आ जा सकते हैं, उसकी बात नहीं कर रहा। क्या आर्थिक रूप से तुम्हें फायदा हो रहा है कि नहीं हो रहा? आर्थिक रूप से फायदा हो रहा है। तुम्हारी दुकान चल निकली, जो पहले नहीं चलती थी वो चल निकली, तो क्या मेट्रो तुम्हारी हो गई? कैपिटलाइज कर दोगे? तुम्हें फायदा तो यहां भी हो रहा है। क्या मेट्रो से तुम्हें फ्यूचर में इकोनॉमिक बेनिफिट हो रहे हैं? फटाफट से बताओ, <clears throat> क्या तुम्हारे को उसके इकोनॉमिक बेनिफिट हो रहे हैं? The answer is yes. <clears throat> इसका मतलब यह हो गया कि मेरे को अपने पास फायदा तो बड़ी चीजों से होता है, कंट्रोल भी मेरा होना चाहिए। इसका मतलब अगर मान लो कंट्रोल मेरा है तो मैं कहूंगा कि वो कैपिटलाइज होगा, अन्यथा नहीं। इसका मतलब मेरे घर के आगे मेट्रो मेरी नहीं हो गई, आप ये नहीं कह देंगे कि मेट्रो को कैपिटलाइज कर दो। वापिस आइए और मेरे साथ साथ सुनिए। इसका मतलब वो फायदा आपके क्या होने चाहिए? वो फायदा आपके कंट्रोल में होना चाहिए, वो फायदा आपके नियंत्रण में होना चाहिए। अरे भाई हट जा, वो फायदा आपके नियंत्रण में होना चाहिए। क्या एडवर्टीजमेंट से आपको फायदा तो हो रहा है, लेकिन क्या आपके नियंत्रण में है? नहीं है। तो रियल आंसर है ये कैपिटलाइज नहीं होना चाहिए। पर फाउंडेशन में क्या जवाब है? फाउंडेशन में बताओ क्या होगा? फाउंडेशन का क्या जवाब है? मैंने गलत भी बता दिया और ठीक भी बताना है। ये फाउंडेशन में कैपिटलाइज होगा पर इंटर में कैपिटलाइज नहीं होगा। बताओ इंटर में कैपिटलाइज ना होने की क्या वजह होगी? इंटर में <clears throat> क्या वजह होगी? आप बोलेंगे कि हाँ ठीक है यार, कंट्रोल भी देखना है और ये भी देखना है, बेनिफिट था पर कंट्रोल नहीं था, उठाओ और राइट ऑफ कर दो। पर फाउंडेशन में क्या देखना है? फायदा है, उठा के कैपिटलाइज कर दो। इसका मतलब आप फाउंडेशन में सारी बात नहीं देखेंगे, एक कंडीशन देखकर ही अपना काम चपला, च-, चला देंगे। इसका मतलब ये चीज हो गई। अब वीआरएस की बात करते हैं कि वीआरएस क्या होता है। <clears throat> VRS का मतलब होता है वॉलंटरी रिटायरमेंट स्कीम्स। क्या कंपनियां अपने एम्प्लॉइज को बोलती हैं, आओ नेकपाल, <clears throat> हमारा जो सबसे ज्यादा सुस्त एम्प्लॉय है, नेकपाल नाराज नहीं होना, ठीक है, <clears throat> आ जाओ इधर। हमारा जो सबसे सुस्त एम्प्लॉय है उनका नाम है नेकपाल। नेकपाल नमस्ते करो। <clears throat> बहुत सुस्त है, आप इधर हो जाओ। क्या करूं इसका यार, बहुत सुस्त है, बहुत ढीला है, क्या करें? अब हमने इनको वादा कर रखा है कि तुम्हारे को रिटायरमेंट तक रखेंगे भी, क्या करें इसके अंदर? तो मैंने इनको एक बात कही, मैंने कहा भाई साहब पैसे ले लो पर हमारी जान छोड़ दो। बोलो, मैं इनको बोल रहा हूं पैसे ले लो, एडवांस में पैसे ले लो, तुम अपने और दस साल में से मेरे से दो साल की तनख्वाह एडवांस में ले जाओ, पर मेरी जान छोड़ दो। फटाफट से। पड़ता खाता है क्या? अच्छा ये मना कर रहा है, कह रहे नहीं पड़ता नहीं खा रहा है। अच्छा तीन साल की सैलरी मेरे से एडवांस में ले जाओ और भाई साहब जान छोड़ दो। पड़ता खाता है? अभी भी नहीं खाता है, वो कह रहा है अभी भी नहीं छोड़नी। अच्छा चार साल की ले लो, कभी ना कभी तो इनके दिमाग में आएगा, चार साल के पैसे ले लो। <clears throat> हाँ वो कह रहा है हाँ अब कुछ समझ में आ रहा है, चार साल की तनख्वाह एडवांस में मिलती हो तो इसके दिमाग में कैलकुलेशन हो रही है कि चार साल के पैसे की एफडी करा दूंगा, वहां से ब्याज ही मिलना शुरू हो जाएगा तो बढ़िया रहेगा, घर में भी बैठूंगा। फटाफट से बताओ, चार साल के पैसे दे दूं तो नौकरी छोड़ दोगे? नौकरी छोड़ दोगे। मैंने चार साल के तनख मैंने चेक काटा, मैंने कहा ये पकड़ो भाई साहब और जान छोड़ो मेरी, जाओ। मैंने चार साल का पैसा एडवांस दे दिया। मैंने कहा भाई साहब मत आना कल से। सारे बच्चे बताओ ये जो एक्सपेंडिचर था क्या फ्यूचर में मुझे फायदा देगा? क्योंकि फ्यूचर में इसको तनख्वाह नहीं देनी पड़ेगी, क्या फ्यूचर में मुझे फायदा होगा? The answer is yes. क्या करोगे? कैपिटलाइज करेंगे? The answer is yes, capitalise करेंगे। Okay, this will be capitalised. इसका मतलब ये जितनी चीजें हैं ये गलत हैं, मैं पढ़ा गलत रहा हूं, ये गलत इसलिए बढ़ा रहा हूं क्योंकि मैं बोल रहा हूं कैपिटलाइज होगा, और यही चीजें जब तुम इंटरमीडिएट में आओगे तो मैं क्या बताऊंगा, ये कैपिटलाइज नहीं होगा। तो एक मिनट के लिए हम इंटर की बात ना करें क्योंकि पेपर फाउंडेशन के देने जा रहे हैं, तो इसका मतलब मुझसे आप मत पूछना कि भाई इंटर में क्या होता है, इन चीजों का जवाब क्या है, क्योंकि इनका फ्यूचर में फायदा है मैं कैपिटलाइज कर दूंगा, मैं इनको कैपिटलाइज कर दूंगा। ओके, <clears throat> बच्चे ने पूछा वीआरएस की फुल फॉर्म क्या होती है? वीआरएस की फुल फॉर्म, फुल फॉर्म होती है वॉलेंटरी रिटायरमेंट स्कीम। क्या बोलते हैं? Voluntary retirement scheme. इधर आओ वापिस। <clears throat> क्या मैं नेकपाल को जब ये कह रहा था, नेकपाल कृपा करके हमारी नौकरी छोड़ दो, तो मैं इससे जबरदस्ती कर रहा था कि इसी से प्यार से बात कर रहा था? तुम्हारे को जबरदस्ती कर रहा था मैं? नहीं। तो नौकरी छोड़ने ना छोड़ने का फैसला मेरा है कि तुम्हारा है? मेरा है। तो इसका मतलब इन्होंने वॉलेंटरी रिटायरमेंट ली हमारे से, और मैंने कहा तुम वॉलेंटरी रिटायरमेंट लो, मुझसे पैसे ले जाओ, लेकिन वॉलेंटरी रिटायरमेंट ले लो। इसे बोलते हैं वॉलेंटरी रिटायरमेंट स्कीम। क्या सारे डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कैपिटलाइज होंगे? The answer is yes Muskan, सारे खर्चे कैपिटलाइज हो जाएँगे, बट नॉट इन इंटरमीडिएट, ठीक है ना। अगर आप मुझे बार-बार बोलोगे तो मैं फिर बार-बार क्लैरिफाई करूँगा, इंटर की बात नहीं चल रही है, ओके। यहाँ पर कैपिटलाइज कर दूँगा। ये चीजें अब बंद हो गई हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। <clears throat> चलिए वापिस आइए। ऐसे और भी खर्चे, जैसे कोई प्रोडक्ट की डेवलपमेंट हो रही है, कोई प्रोडक्ट बनाया जा रहा है, <clears throat> हम रिसर्च कर रहे हैं, रिसर्च कर रहे हैं, कोरोना वायरस की दवाई बना रहे हैं, क्या इसके फ्यूचर में फायदे होंगे? फटाफट से बताओ। हम रिसर्च कर रहे हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर, हम रिसर्च कर रहे हैं चैट जीपीटी फोर फाइव पर, क्या इसके फ्यूचर में फायदे होंगे? द आंसर इज यस. क्या हम कैपिटलाइज कर देंगे? द आंसर इज यस. जिसका फ्यूचर में फायदा होगा हम उसे कैपिटलाइज कर देंगे। प्री ऑपरेटिव एक्सपेंसेस, हमने कंपनी बनाई, क्या कंपनी बनाने के खर्चे, कंपनी बनाओगे तो फ्यूचर में फायदा होगा, क्या कैपिटलाइज कर देंगे? द आंसर इज यस. अगर भारी भरकम खर्चे हो जाएँ तो यह भी कहा जाता है कैपिटलाइज कर दो, वरना हमारी बैलेंस शीट पिट जाएगी। तो भारी भरकम खर्चों को भी हम कैपिटलाइज कर देते हैं, भारी भरकम खर्चों को भी हम लोग कैपिटलाइज कर देते हैं, या कोई भी खर्चा जिससे आपको फ्यूचर में फायदा हो वो हम कैपिटलाइज कर देते हैं। प्लांटेशन, तुमने पे-, पेड़ पौधे लगाए और पेड़ पौधे लगाने के ऊपर तुमको फल देंगे दस साल बाद, तो उन पेड़ पौधों के तुम ग-, पानी दे रहे हो और खर्चा कर रहे हो, सब कैपिटलाइज हो जाएगा, क्योंकि उन सब का फायदा आपको बाद में जब आम मिलेंगे तो आपको फायदा हो जाएगा। ऑफ कोर्स मैं future mean beyond one year, okay, beyond one year, okay. तो एक दो तीन चार पांच छह, heavy losses due to fire बच्चे ने पूछा है। देखो heavy losses due to fire को बिल्कुल कैपिटलाइज नहीं करना चाहिए इंटरमीडिएट में, हम यही बोलेंगे। यहाँ पर आपका इंस्टीट्यूट पूछता है तो आप कह देते हैं कि हाँ हैवी खर्चा है तो कैपिटलाइज कर दो, बाकी अदरवाइज वैसे ये कैपिटलाइज नहीं होता है, ओके। <clears throat> मैंने अपने पास स्टेप वन की सारी बातें पूरी कर दी हैं, अभी स्टेप टू की बातें बची हुई हैं और ऑफ कोर्स उसके बाद रेवेन्यू एक्सपेंडिचर की बातें बची हैं और उसके बाद रेवेन्यू प्रॉफिट एंड लॉस बचा हुआ है। <clears throat> पर आज की क्लास खत्म करने का समय आ गया है। <clears throat> सवा बारह तक का टाइम था, तो हमने तो लगभग आज अपने <clears throat> बारह बज के बीस मिनट तक क्लास ले ली है। तो आज की क्लास खत्म करने का समय आ गया है। बच्चे बड़े खुश हैं, मयंक चौहान तो बहुत ही खुश हुए हैं। सिमरप्रीत, मैं सेकंड क्लास नहीं ले पाऊंगा, <clears throat> बट आज पंकज सर भी नहीं है, नहीं है ना, पंकज सर भी नहीं है, बट हम <clears throat> आज आपको यहां पर विराम दे रहे हैं। मेरी अगली क्लास अब कब होगी? ऑफ कोर्स अगले हफ्ते होगी, और अगले हफ्ते जो मेरी अगली क्लास होगी उसकी जानकारी आपको आ, हमारे जो बाकी फैकल्टीज हैं फाउंडेशन की वो आपको टाइम बता देंगे, ठीक है। तो सेकंड हमारी नेक्स्ट वीक क्लास होगी प्रॉब्ली फ्राइडे को, और फ्राइडे की क्लास का टाइम क्या होगा मुझे एक बार बात करनी पड़ेगी बाकी सब लोगों से भी, और उनसे पूछ करके आपको एक नया टाइम देना पड़ेगा, ठीक है। तो खुशी, आज कोई और क्लास नहीं है, <clears throat> बस यहीं तक का आज चर्चा थी, इतना कर लिया। और आज के लिए कोई होमवर्क भी नहीं है, इसको रिवाइज कर लेना अपने पास, इसके डॉक्यूमेंट्स आपको ये जो है वो रिसोर्सेज सेक्शन में मिल जाएगा। और <clears throat> आज के लिए बस केवल इतना ही। Thank you very much, see you next week. आपको पढ़ाकर बहुत अच्छा लगा, आप बहुत वाइब्रेंट हैं, बहुत जल्दी जल्दी आंसर देते हैं और ठीक क्वेश्चन पूछते हैं और कोई मतलब नहीं फालतू बात का। आप बहुत अच्छा लगा मुझे आपको पढ़ा करके। तो आज के लिए केवल इतना ही। आप सबको धन्यवाद और बाय। और यूट्यूब फैमिली को भी, विशाल गुप्ता, शुभम शर्मा और अर्श जोत, आप सबके भी बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you and see you in the next week. Bye bye.